नमस्ते, मेरा नाम Saurabh है, पर वो तो रोज़ ही बोलते हैं। आज का दिन बहुत मज़ेदार होने वाला है। मेरे साथ ये mathura का kd medical college है, उसके बहुत सारे डॉक्टरी की पढ़ाई करने वाले अलग अलग चरणों में पहुंच चुके। अभी किसी के मन में ओ my God, यहाँ तो थोड़ा हिंदी भी है संश्लिष्ट बोली जा रही है। That's a संश्लिष्ट वर्ड। संश्लिष्ट मतलब थोड़ा जटिल मुश्किल सा। तो हम लोग यहाँ आ रहे थे मेडिकल कॉलेज में पढ़ाई के लिए, लेकिन उसके पहले बड़े डॉक्टर साहब आ गए। दे दीजिए दे दीजिए मास्क दे दीजिए भाई, पहनो गुरु, फ़ोन पे डीलिंग करते घूम रहे, पहन लो पहन लो गुरु। इधर पीछे सबके पास आ गए, कुछ लोग गए थे मास्क लेने, अच्छा ले आए, बहुत बढ़िया। तो आप देखिए डॉक्टर लोगों को तो अतिरिक्त जिम्मेदार होना चाहिए है, आप लोगों को दूसरों की ज़िंदगी बचानी है तो उसके पहले अपनी हिफाजत करनी है। तो हम लोग यहाँ आ रहे थे, kd medical college है ये mathura में, और हमारे जो एंथू कटलेट हैं हमारे साथ आयुष जी, बोले ओ मेडिकल कॉलेज कबीर सिंह मिलेंगे हैं। तो मैंने उसको समझाया भाई वो पिक्चर थी, यहाँ तो कबीर सिंह से भी बड़े वाले मिलेंगे हैं, फिल्म में तो कहीं कहीं टोन डाउन कर देते हैं। तो हम लोग जब तक भी बात करेंगे अगले आधा एक घंटे, डॉक्टरी के प्रोफेशन की क्या मुश्किलें हैं, क्या स्टीरियोटाइप्स हैं, ज़िंदगी में क्या करना है, पब्लिक हेल्थ को लेके क्या ख्यालात हैं, सीनियर कितने प्यारे हैं, जूनियर कितने हारे हैं, हैं। अच्छा देखिए जूनियर कितनी एकदम दबी हुई हंसी आती है, कितना खौफ है भैया, हैं। इस पे हम लोग बात करने वाले हैं, तो बातचीत शुरू करते हैं। शुरू की जाए सर। क्या नाम है?
वरुण कौशिक।
वरुण। आप क्या पढ़ाई कर रहे हो भाई साहब?
मैं अभी इंटर्न हूँ kd medical college में। हाँ हाँ, एम बी बी एस की पढ़ाई, तो एम बी बी एस की पढ़ाई करके अभी उठा हूँ मैं।
मेडिकल कॉलेज तो हमने बता दिया, इंटर्न मतलब जैसे कोई नहीं समझ पा रहा हो। कितने बरस की पढ़ाई होती है?
साढ़े चार साल और एक साल इंटर्नशिप होती है।
साढ़े पाँच साल।
हाँ, मतलब साढ़े पाँच साल हो गए।
मतलब पहले आदमी बारहवीं के बाद साल दो साल गलाए तैयारी में,
हम्म बहुत बहुत मेहनत है।
मेहनत है।
हाँ, बहुत मेहनत है।
तुमको देख के लग भी रहा है कि तुम बहुत मेहनत करते हो।
<laughs>
हैं?
करनी पड़ती है सर, करनी पड़ती।
हाँ
पहले नहीं करे तो अभी करनी पड़ेगी, करनी तो पड़ेगी, पर इसमें आने के बाद।
हाँ, मेहनत तो हर जगह है।
यस। हम्म
तो अभी आप चार चौथे साल में हो पांचवें में?
अभी मैं पाँचवें साल का जो शुरुआती दौर है उसमें हूँ।
अच्छा जी। तो इसको अगर तुम पास कर लोगे तो तुम्हारे नाम के आगे डॉक्टर लग जाएगा।
डॉक्टर, हाँ, लग जाएगा पूरा, एक सर्टिफाइड परमानेंट रजिस्ट्रेशन मिल जाएगा।
लग गया है,
लग गया नहीं, इस पे विद्वानों में मतभेद दिख रहा है, लग गया कि लगेगा?
लग गया है, लेकिन परमानेंट अनऑफिशियली लग गया,
अनऑफिशियली लग गया है, ऑफिशियली
ये अनऑफिशियली और ऑफिशियली क्या होता है?
ऑफिशियली।
क्या नाम है आपका?
स्वाति वर्मा सर।
स्वाति। हाँ, अनऑफिशियली कैसे होता है और ऑफिशियली कैसे?
अनऑफिशियली आपने अगर पढ़ाई कर लिया है, साढ़े चार साल पढ़ाई कर लिया है, तो आपको डॉक्टर बोलना शुरू कर देंगे। अगर आपका इंटर्नशिप उसके बाद एक साल का है वो कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद आपको डिग्री मिल जाएगी, तो फिर आप ऑफिशियली आपके प्रोविजनल सर्टिफिकेट
हाँ?
साढ़े चार साढ़े चार साल की पढ़ाई के बाद एक साल की प्रोविजनल डिग्री मिलती है।
ऐसे डॉक्टर कोष्टक में प्रो प्रोविजनल है,
हाँ लगा सकते।
लगा सकते हैं डॉक्टर, बट एक साल के बाद फिर उत्सव महेश्वरी,
डॉक्टर क्या नाम है आपका? क्या सुंदर नाम है यार गुरु, कहाँ के हो?
गाजियाबाद।
बढ़िया। तो डॉक्टर प्रो प्रोविजनल उत्सव ऐसे बोलेंगे,
हाँ जी।
इतनी पढ़ाई करी है, इतने साल पढ़ाई करी है, डॉक्टर लगा तो सकते ही है, इतना तो कर ही सकते हैं साढ़े पाँच साल पढ़ने का।
डॉ प्रो। अरे भैया हमारी तरफ से डॉक्टर के आगे पो, पोस्ट डॉक्टर भी लगा लो, हमारे हाथ में हो तो। है क्या कह रहे हैं भाई साहब, कुछ और ज्ञान दे रहे हैं?
सर एक्चुअली मैं साढ़े चार साल पूरा जो ग्रेजुएशन का कोर्स है उसके बाद डॉक्टर प्रीफिक्स लग जाता है। और सर जो रजिस्ट्रेशन सर होता है स्टेट मेडिकल काउंसिल में, तो जो हो चुके हैं उसके बाद ऑफिशियली भी लग जाता है। अभी प्रोविजनल रजिस्टर सर्टिफिकेट मिल चुके हैं मतलब यहाँ पे kd medical college में, तो एज ए इंटर्न जो भी होते हैं सर डॉक्टर लगा लेते हैं।
अच्छा जी, तो काउंटिंग करते हैं ऐसे, है ना, जनसंख्या की गिनती होती है ना, कितने लोग हैं जितने प्रोविजनल डॉक्टर हैं, हाथ ऊपर उठाइए। सब थोड़ी होंगे भाई, जूनियर हैं।
लगभग सभी प्रोविजनल होंगे।
ये कड़क सीनियर है, क्या नाम है?
एक साल की मैंडेटरी रोटेटरी इंटर्नशिप होती है, ठीक है।
तुमने दो तीन अंग्रेजी के शब्द बोल दिए।
हाँ, it's a mandatory rotatory internship.
mandatory rotatory, क्या अर्थ हुआ इसका?
मैंडेटरी आपको करनी पड़ेगी, कंपलसरी हो गया।
कंपलसरी है, हाँ।
रोटेटरी हर एक विभाग में आपको जाना पड़ेगा, किसी में दो महीने, किसी में एक महीने, सभी का एक काल निश्चित है, उसके अकॉर्डिंग हमें जाना पड़ता है।
रोटेटरी, हाँ हाँ हाँ
और इंटर्नशिप ये हमारी प्रैक्टिस है, तब आपको एक सर्टिफाइड आप अपनी प्राइवेट प्रैक्टिस कर सकते हैं।
हाँ। डॉक्टर साहब क्या नाम है आपका, कहाँ के रहने वाले हैं?
डॉक्टर अरुण, हरियाणा,
जिला?
जींद।
बढ़िया। एक भिवानी वाले भी थे भाई साहब। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। आपने फोन करके बुलाया क्या? अच्छा जी, तो आप लोग सीनियर हैं लगभग डॉक्टर, और आप लोग अभी जूनियर हैं। इनसे बात कर ले पहले, इजाजत है?
ये बिल्कुल बिल्कुल, ये प्रथम वर्ष के हैं, पहले इनको मौका देना चाहिए आगे बढ़ने का।
आपने कह दिया, बड़े बुजुर्गों की राय से ही सब काम होने चाहिए हैं? आशीर्वाद जरूरी है डॉक्टर साहब, धन्यवाद। हाँ भाई वंशी, अच्छा, और ये बैच भी आप लोगों के लिए कंपलसरी है?
फर्स्ट ईयर फर्स्ट ईयर के लिए, सेकंड ईयर में हटा
फर्स्ट ईयर के लिए
फर्स्ट ईयर कहाँ है तुम्हारा बैच, कहाँ है तुम्हारा बैच?
सकते हम सेकंड ईयर के सर।
सेकंड ईयर के।
<laughs>
अच्छा, तो फर्स्ट ईयर जिसका बैच है वो फर्स्ट ईयर है, ऐसा क्यों है?
सर फर्स्ट ईयर में ज़्यादा स्ट्रिक्टनेस और मैंडेटरी होता है, मतलब सिखाया जाता है एथिक्स फर्स्ट ईयर में सब कुछ, तो उन्हें सब कुछ।
फर्स्ट ईयर वालों को सभ्यता सिखाई जाती है, सीनियर सिखाते हैं
हाँ, तो फुल यूनिफॉर्म होनी चाहिए, सीनियर भी, फैकल्टीज भी, सब सब लोग।
कैसे, जैसे पिक्चरों में दिखाते हैं वैसे?
नहीं नहीं सर, वैसे नहीं, मतलब फुल ड्रेस प्रॉपर यूनिफॉर्म होनी चाहिए, लगना चाहिए कि आप डॉक्टर बनने आए हो, क्योंकि एकदम से आप स्कूल से आते हो तो आपको पता नहीं चलता कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना, तो सब फैकल्टीज सीनियर्स सब सिखाते हैं।
पर वो दूसरे तीसरे साल तक फिर नहीं लगता,
अ, फिर सर फिर तो मतलब यूज टू हो जाते हैं ना बच्चे अपने आप ही।
मसल मेमोरी में आ जाता है। ठीक है,
हाँ सर, फिर तो सबकॉन्शियस लेवल पे ही पहुंच जाता है।
ठीक कह रहे हैं,
सही कह रहे हैं।
चॉइस भी नहीं है आपके अलावा आपके पास।
फर्स्ट ईयर की हो, चॉइस भी नहीं, और क्या बोलोगी?
Yes sir.
क्या रही? हाँ यस सर, एक चीज बोली, हाँ सर चॉइस नहीं है।
ये तो सच है।
सच है, सीनियर्स के सामने कोई चॉइस नहीं।
हाँ, मतलब ये एटिकेट्स है कि सीनियर्स हैं, फैकल्टी है, तो वो जो कह रहे हैं वो करना पड़ेगा आपको।
भले ही आप उससे कन्विंस्ड हो या ना हो। आप भी फर्स्ट ईयर की हैं पूर्वा? हाँ। श्रेया, क्या ना प्राची, चलो एक आराम है, लेकिन फर्स्ट ईयर वालों के नाम नहीं पूछने पड़ रहे हैं।
I think ये ज़रूरी भी है,
निकिता, हाँ बोलिए।
ज़रूरी भी है एटिकेट सीखना। एक प्रोफेशनल कोर्स में जब आते हैं तो आने चाहिए। आप बाहर रिप्रेजेंट करते हो, फिर पूरी सोसाइटी को सर्व करना होता है आपको, तो आने चाहिए I think इतने।
सर ऐसा बोलते हैं कि हम रोल मॉडल्स हैं सोसाइटी के लिए, जो हम मतलब हम जो करते हैं उन पर बहुत इम्पैक्ट कर पड़ता है उस चीज़ का, तो पहले हमें हर चीज़ अपनी ठीक से करनी चाहिए। आप ड्रेसअप होना, बात करने का तरीका या लोगों के सामने अपने आप को प्रेजेंट करना, तो वो बहुत ज़रूरी होता है। और डॉक्टर बनने के इस पूरे you know इस सफ़र में ये पहला स्टेप है, तो इसलिए ऐसा थोड़ा सिखाया जाता है शुरू में।
Interesting. Nikita, you want to add something to it?
हाँ जी। Uh, नहीं, सीनियर्स हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट होता है, वो हमें काफ़ी कुछ गाइड करते हैं। मैं यही ऐड ऑन करना चाहूँगी और वो एक हेल्दी रिलेशन मेंटेन कर रखते हैं।
काफी अच्छा लग रहा है ऐसे, दोनों फ्लैंक में राइट और लेफ्ट में सीनियर्स हैं, बीच में चार पांच जूनियर फर्स्ट ईयर के खड़े किए गए हैं, सीनियर्स की तारीफ कर रहे हैं। हाँ एकदम काफी काफी है। हाँ बहुत बढ़िया।
हमारे सीनियर्स हैं ही तारीफ के लायक।
इसके नंबर भी बढ़ाओ, इसके भी नंबर बढ़ाओ। नाम बताओ।
राहुल अवस्थी।
राहुल के दो नंबर बढ़ाओ भाई सीनियर साहब। हाँ शाम को ट्रीट, बढ़िया है।
शाम को ट्रीट है सर।
लेकिन एक्चुअली मैं मैं खुद भी बोर्डिंग से पढ़ा हूँ और फिर अलग अलग दौर में हॉस्टल में रहा हूँ। हेल्प तो करते हैं सीनियर,
बहुत ज़्यादा।
हैं?
बहुत सर, बहुत सर।
मेडिकल में कोर्स वा, इतना वास्ट होता है, सिलेबस इतना वास्ट होता है कि अगर आप सीनियर्स से नहीं पूछोगे कि क्या इंपॉर्टेंट है, कैसे पढ़ना है,
सीनियर गोला नहीं लगाएंगे तो अगले दिन
नंबर नहीं आएंगे।
हमें गोला आएगा, हमें गोला आएगा,
हाँ? पीढ़ी दर पीढ़ी ये चला आ रहा है।
यही चला आ रहा है एम बी बी एस में तो यही है।
हाँ? एक बार प्रॉफ को गोली दे सकते हैं, सीनियर को नहीं, ऐसा है
सर जो सीनियर बताएंगे प्रॉफ में, पेपरों में, हर जगह वही आएगा। जो वो बताएंगे उन्हीं की उस पर आप पढ़ोगे तो पास होगे, वरना नहीं।
सर? ये कितने, ये कौन से युग से चल रहा है ये भोकाल सीनियर्स का?
सर सर
सतयुग की बात है हाँ?
सतयुग की बात है, and we are their family, we are their family away from home, so if we won't help, हम उनकी मदद नहीं करेंगे तो कौन करेगा?
सर बात ये है,
देखो तमीज़ में से
ये शुगर कोटिंग हो रही है। Fourth year, fifth year?
sir intern fifth year.
हाँ फिफ्थ ईयर। बोलो बोलो, आपका तो जलवा ही है आप लोगों का।
हम्म <laughs> नहीं सच में बच्चे बहुत स्वीट हैं, बहुत प्यारे हैं।
हाँ बच्चे, point to be noted my lord.
<laughs>
एकदम ऐसे बाउंड्री तय हो गई है, कायदे में रहोगे तो फायदे में रहोगे। हाँ
नहीं सच में बहुत प्यारे हैं, एक बार चीज़ समझाओ समझते हैं। एंड then
क्या कि थर्ड बटन देखनी है, दो चोटी करनी है, हैं विश करना है।
नहीं ऐसा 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 हम कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करते, पर हाँ रिस्पेक्ट देनी ज़रूरी है अगर कोई अपने मन से करना चाहे।
अगर कोई अपने मन से करना चाहे तो हम रोक भी नहीं सकते, पर अपने मन से तीसरी बटन देख के कौन बात करता है?
जी बिल्कुल। <laughs> नहीं, ये बेसिक्स हैं जो लाइफ लॉन्ग हमने भी कैरी किया है। जब हम यहाँ आए थे हमें फैकल्टी ने सिखाया था।
क्या रूल क्या है, दूसरी की तीसरी? third button खुल रहा है धीमे धीमे।
Third button, third button.
अच्छा जी,
तो बेसिक्स ये डिसिप्लिन लाइफ लॉन्ग कैरी करेंगे। अब हम लोग यहाँ से जाने वाले हैं, परंपरा लेगेसी,
परंपरा, हाँ, विद अमिताभ बच्चन का बैरिटोन।
तो ये लाइफ लॉन्ग काम आएगा।
हाँ
सर होता क्या है, एक सौ पचास स्टूडेंट्स होते हैं एक बैच में, तो सर डेढ़ सौ लोग, डेढ़ सौ बुद्धियाँ अलग अलग जगह से आती हैं सर।
हाँ,
कोई दिल्ली से, हरियाणा से, यूपी से, अलग अलग जगह से आते हैं।
अच्छा जी,
तो सबकी एक अपनी मेंटेलिटी होती है, सबने अपने अलग तरीके से लाइफस्टाइल, अपब्रिंगिंग अलग अलग हुई होती है।
हाँ हाँ,
तो यहाँ पे आगे उनको सिखाया जाता है कि कैसे पेशेंट्स के साथ आपको डील करना है, कैसे रहना है आगे लाइफ में। तो वही सब चीज़ सिखाई जाती है। कोई बड़े बाल करके आता है, बीएड वो करता है, लेकिन हमारे लोगों के प्रोफेशन में ये सब चलता नहीं है सर। ये सब सीनियर्स हैं हो गए ना अब ये सब तो।
सीनियर की कच्ची लोई है।
<laughs> ये सर फिर अपना आप जिम्मेदारी आ जाती है, जैसे जैसे अभी आगे जाएंगे तो कर लेते हैं, जैसे प्रोफ वगैरह होते हैं थोड़े
हाँ, मतलब सीनियर रख सकता है लंबे बाल,
अभी इंटर्न है ना, टाइम नहीं है इन पे भी,
बहुत सर। इंटर्न में
टाइम नहीं है,
यहाँ काम ज्यादा है, लोड ज्यादा होता है ना इस टाइम।
ये लोड
लोड रहता है।
हाँ, इसलिए।
सर, ओ पी डी ज़्यादा है सर।
हाँ अरुण बाबू सही कह रहे हैं,
बिल्कुल।
हाँ सर, ये सीनियर मोस्ट है।
ये सीनियर मोस्ट है, तो इनके पास टाइम नहीं, इसलिए इन्होंने जुल्फे लंबी रखी है।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, वो उनके ऊपर है। बट
हाँ
लेकिन फर्स्ट ईयर वाले को बहुत ज़रूरी है
एक लहजा हर जगह सिखाया जाता है। आपके जे एन यू की बात की जाए, वहाँ पे लर्निंग स्कूल होते हैं, ठीक है।
हाँ, लर्निंग स्कूल मतलब
यहाँ पे भी ये जो आपके वहाँ पर कैंपस को स्कूलिंग बोला जाता है, स्कूल बोलते हैं, बिल्कुल बिल्कुल।
स्कूल बोलते हैं, अलग अलग स्कूल होते हैं। मैं स्कूल ऑफ लैंग्वेज का स्टूडेंट हूँ।
तो हमारे यहाँ पर भी स्कूल हैं।
हाँ
आप हर एक विभाग में आप जाएंगे, उसमें आप पोस्ट ग्रेजुएशन करते हैं, तो अपने आप में वो एक स्कूल ही है। आप सीखने में पूरी ज़िंदगी बिता जाते हैं और आपकी ज़िंदगी भर प्रैक्टिस चलती है।
बिल्कुल,
आप ये नहीं बोल सकते कि I am a trained doctor.
हाँ
जिंदगी भर सीखना सर,
ज़िंदगी ज़िंदगी
है
जिंदगी भर सीखना है सर।
भर सीखना है।
नहीं, ये बात तो है ही।
डॉक्टर की पढ़ाई सर कभी ख़त्म नहीं होती
है फर्स्ट ईयर में हो, हर चीज़ पे हाँ करनी है।
Yes sir. <laughs> नहीं सर,
है? ये भी मैंडेटरी है। कितने ईमानदार यार, वाह।
कैंपस में।
है मतलब तुम्हारे सीनियर जैसे भी हो पर ईमानदार तो हैं। हैं बढ़िया है। खौफ बड़ी चीज है, नहीं शौक बड़ी चीज है था, खौफ
खौफ तो देश में है, <laughs> देश में हो रखा खौफ,
है देश में खौफ। बताइए क्या खौफ हो रखा है?
बना रखा है माहौल कोरोना, ठीक है। उसके बाद किसी भी चिकित्सक विद्यालय, ये चिकित्सक विद्यालय बोला जाता है हिंदी में जब बात की जाए, तो दयनीय हालत है।
नहीं नहीं, आप मेडिकल कॉलेज भी बोलो भाई।
हाँ, मेडिकल कॉलेज बोला जाएगा बट आपकी ऑडियंस के लिए, ठीक है।
नहीं नहीं, मेरी ऑडियंस मेडिकल कॉलेज समझती है ये तुम वो चतुर ना बनो थ्री इडियट वाले।
नहीं नहीं,
हाँ मेडिकल कॉलेज में
हर एक कॉलेज की स्थिति दयनीय है। डॉक्टरों के साथ हर दिन अत्याचार हो रहे हैं। आपने कितनी न्यूज़ें देखी होंगी कोरोना काल से लेके अभी तक सरकारों ने कोई भी कठोर कदम नहीं उठाए किसी भी चीज़ के लिए।
थोड़ा खोल के बताओ क्या क्या अत्याचार हो रहे हैं, क्या कदम उठाने चाहिए?
अगर किसी किसी डॉक्टर की हॉस्पिटल में पिटाई कर देता है अटेंडर, क्या उसके खिलाफ एफ I R होती है? और विद इन कितने टाइम पीरियड में उसके ऊपर एक्शन लिया जाता है? क्या वो कल्प्रिट्स जेल के अंदर होते हैं या नहीं होते हैं? क्या उसके एक्शन है? क्या सरकार ने लोगों से अटैच किया?
तो आप ये कह रहे हैं कि जब डॉक्टर्स प्रैक्टिस कर रहे हैं, किसी पेशेंट को देख रहे हैं, तो उनको एक प्रोटेक्शन मिलना चाहिए, क्योंकि हम लोग देखते हैं कि जो जे आर हैं, जूनियर रेजिडेंट है ना, रेजिडेंट डॉक्टर्स हैं, उनको बहुत अक्सर स्ट्राइक पे जाना पड़ता है कि साहब वो तीमारदार आया, उसने बदतमीज़ी कर दी, ये एक मसला है। चलिए एक पॉइंट तो ये हो गया। तो इस पर एक सख्त कानून बने ताकि कोई डॉक्टर से बदतमीज़ी ना करे।
सर हमारे यहाँ सर इमरजेंसी में कहा जाता है कि सर हम सर सारंजय मिश्रा।
एक सेकंड, माइक पे बोलना है जो बोलना है। क्या नाम है? सारंजय, doctor Saranjay.
हाँ yes sir, doctor Saranjay.
Saranjay का अर्थ क्या होता है?
Sir Sarang is a name of the bow of Lord Vishnu.
Vishnu के धनुष का नाम सारंजय है।
Sarang है सर, सारंग, सारंग, हाँ yes sir, that is the name of the Sarang Jai.
सारंग, सारंग, तो आपका नाम सारंग है, Sarang जय।
Yes sir.
अच्छा जी,
सर हमारे यहाँ सर इमरजेंसी में कहा जाता है, जैसे ड्यूटी व्यूटी होती है तो हमसे कहते हैं कि तुम एप्रॉन पहन के मत आओ, तुम ऐसे आ जाओ। क्या?
क्यों?
क्योंकि सर अगर कुछ अगर कोई मैटर हो जाता है, कोई वायलेंस हो जाता है, तो सर मतलब हम पे कोई कुछ ना हो, हमें पहचान नहीं तो सर इससे पहचान में आ जाएंगे ना कि हम ही डॉक्टर हैं, हम ही इंटर्न।
अरे तो एप्रन है, कोई हड्डी खोपड़ी खतरा निशान थोड़ी है, तो तुम ही तो बचाओगे।
तो सर सर पेशेंट जब वायलेंट वायलेंस करने लगता है उस कंडीशन में सर।
तो एक मसला तो जो आप लोगों का कंसर्न समझ में आ रहा है वो ये है कि पेशेंट वायलेंट ना हो। अच्छा, जब मैं कई पेशेंट से बात करता हूँ तो वो लोग कहते हैं कि नहीं साहब, डॉक्टर साहब लोग कई बार, जैसे कई प्राइवेट हॉस्पिटल्स में और गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में ये भी देखा गया कि साहब वो डॉक्टर ध्यान नहीं दे रहे थे। सरकारी में तो बहुत शिकायत मिलती है ये। अभी मैं यहाँ आने से पहले हमारे एक और साथी हैं Saurabh, उनसे बात कर रहा था, तो वो फिरोज़ाबाद के दौरे पर हैं, वहाँ बहुत ज़्यादा डेंगू के पेशेंट निकल रहे हैं। तो बोले हम एक पी एच सी में गए तो वहाँ डॉक्टर नहीं थे, मेडिकल कॉलेज की प्रिंसिपल ने कहा नहीं हम सब पेशेंट ले रहे हैं, और वो जब ये बोल रही थी तभी पेशेंट आ गए कि देखो साहब हमारे बच्चे को नहीं ले रहे हैं। तो ये भी बड़े इल्ज़ाम लगते हैं डॉक्टरों के ऊपर, इस पर क्या कहना है आपका?
जब बेड ही खाली नहीं होंगे तो कहाँ से लें पे, पेशेंट को?
हाँ,
जब बेड ही खाली नहीं होंगे तो पेशेंट को कहाँ से लें सर?
बेड खाली नहीं तो कहाँ से लें?
और पर जो हमारे देश की जनसंख्या है एक सौ तीस करोड़ की आबादी के हिसाब से डॉक्टरों की संख्या कितनी है, क्या वो उतना टाइम एक पेशेंट को दे पाएंगे?
हाँ।
अगर
जेन्युइन कंसर्न है।
डॉक्टर्स बहुत ज़्यादा ओवरवर्क्ड हैं एंड स्टाफ बहुत कम है। भारत में जितने भी डॉक्टर्स हैं वो भारत की जनसंख्या के हिसाब से बहुत कम है। एक डॉक्टर ऑन एन एवरेज जो इंडिया के बाहर है वो बहुत लिमिटेड पेशेंट्स देखता है, पर इंडिया में एक डॉक्टर बाहर के कंपैरिजन में तीन गुना पेशेंट देखता है। उसके बाद भी एक डॉक्टर को यही कहा जाता है कि आप आप कंसर्न नहीं दिखा रहे।
हज़ार सर हज़ार पेशेंट पे एक डॉक्टर है। अगर हम डेटा की बात करें तो हज़ार से पंद्रह सौ पेशेंट पे एक डॉक्टर है। बताइए सर, अगर इतना वर्कलोड है डॉक्टर्स पे तो डॉक्टर्स फिर क्या हज़ार से पेशेंट, हज़ार से पंद्रह सौ पेशेंट पे एक डॉक्टर है।
हजार से पंद्रह सौ पेशेंट या पॉपुलेशन?
बताइए सर, इतना लोड है डॉक्टर्स पे अपने भारत में, ऊपर से इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है। जैसा कि आपने देखा, सबने कोविड में देखा कि एक बेसिक रिक्वायरमेंट होती है एक ऑक्सीजन, उसी की पूर्ति ना होने की वजह से कितने लोगों ने अपनी जान गंवा दी। तो सर ये देखा जाए एक तरीके से सही चीज़ तो नहीं बोलेंगे।
बिल्कुल सही नहीं है भाई, एक भी व्यक्ति यदि मर रहा है।
और रही बात डॉक्टर्स की, तो सर डॉक्टर्स इंफ्रास्ट्रक्चर खुद नहीं बना सकते, हमको सपोर्ट चाहिए।
ये गवर्नमेंट के हाथ में।
और उसके अगर हमको नहीं मिलता, हम हमारे से अगर नहीं कर पूरी चीज़ कर पाते हैं तो फिर वायलेंस होता है डॉक्टर्स के साथ। सारी चीज़ एक दूसरे से कनेक्टेड है।
एक इसी से जुड़ा और सवाल है मेरा, जब मैं और लोगों से बात कर रहा था, एक हमारे भतीजे हैं, मैनेजमेंट प्रोफेशनल हैं, और उनके मम्मी पापा दोनों डॉक्टर हैं और बहन भी डॉक्टरी की पढ़ाई कर रही है। तो हमने उनसे पूछा कि भाई इसमें क्या हो सकती है, क्योंकि उनकी दिलचस्पी थी। और ये आपका बिल्कुल जेन्युइन सवाल है कि डॉक्टर पेशेंट देखे या दरवाजे के बाहर खड़े होके ऑक्सीजन के आने का वेट करे, एडमिनिस्ट्रेटिव काम करे। जेन्युइन। क्या आपको लगता है कि जैसे इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस होती है, इंडियन पुलिस सर्विस होती है, वैसे ही मुझे पर्सनली लगता है कि दो सर्विस और होनी चाहिए, इंडियन एजुकेशन सर्विस और इंडियन मेडिकल सर्विस। ऐसा है? हाँ मेहर बताइए।
सर बिल्कुल होनी चाहिए। एजुकेशनल सिस्टम में तो बहुत ज़्यादा रिफॉर्म लाना ही चाहिए।
जैसे फॉर एग्जांपल
अभी जैसे हम एम बी बी एस के लिए नीट देते हैं, नीट के लिए भी एम बी बी एस के लिए नहीं, सिर्फ मेडिसिन की सीट्स के लिए there are very limited number of seats, लेकिन जो दे रहे हैं वो test there are in millions, तो कितना ज़्यादा प्रेशर क्रिएट होता है कि
सीट्स बढ़ानी चाहिए, that's what you are proposing?
Yes sir, definitely बढ़ानी चाहिए।
Okay, पर क्वालिटी भी इंश्योर करनी है। हाँ जी,
सीट बढ़ेगी तभी तो फिर, जैसे अभी बता रहे थे सर कि पंद्रह सौ पेशेंट पे एक डॉक्टर है, तो सर अगर ये हमें जो रेशियो कम करना होगा तो सीट बढ़ेगी बढ़ेगी तब ज़्यादा स्टूडेंट ज़्यादा पढ़ेंगे, ज़्यादा डॉक्टर्स बनेंगे, तो ये रेशियो अपने आप कम होता जाएगा सर।
तो एक रिफॉर्म तो इन्होंने बता दिया। क्या नाम है? नमस्ते मैम।
सर दिवांशी।
डॉक्टर दिवांशी। खुद से डॉक्टर नहीं बोलते हैं क्या अपने नाम पे जोड़ के?
अभी आदत नहीं है सर,
आदत नहीं है,
दो तीन हफ्ते
अभी सुनने की आदत है डॉक्टर
सुनने की। आपका आला भी नहीं भाई साहब, एकदम एकदम स्वैग में खड़े हैं। हैं?
इमरजेंसी ड्यूटी है, जाना पड़ता है।
अच्छा जी, डॉक्टर दिवांशी जी, किस तरह के रिफॉर्म्स होने चाहिए? हमने सुना बहुत पढ़ना पड़ता है मेडिकल वालों को।
यस सर, बहुत ज़्यादा
सब काम का होता है, कुछ फालतू भी होता है?
नहीं, सब काम का होता है। पेशेंट के आगे हम बुक थोड़ी खोलेंगे उस समय, तो हमें प्रैक्टिकल नॉलेज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
हाँ।
जो भी हम लोग पढ़ते हैं फर्स्ट ईयर से लेके फोर्थ ईयर तक सब कुछ अप्लाई होता है, कुछ भी सब्जेक्ट हम छोड़ नहीं सकते।
पर मुझे कुछ डॉक्टर्स ने बताया जो कि प्रोफेसर्स भी हैं कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें भी पढ़ाई जा रही हैं जो अब हिस्ट्री का पार्ट हो गई हैं, कभी किसी ज़माने में
तो सर वो पी जी के एग्जाम में आता है ना, फिर फिर वो पी जी के एग्जाम में आता है,
एग्जाम में आता है इसलिए ज़रूरी है।
दोनों चीज़ें ज़रूरी है।
नहीं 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 ma'am, let me reframe my question. I am saying कि अगर जैसे आप सब लगभग सब साल के स्टूडेंट हैं, ये गुरुजी हैं आपके, प्रणाम गुरुजी। हाँ आप दोनों अलग हैं। नहीं, प्रणाम तो कर ही सकते हैं गुरुजी को। मैं ये कह रहा हूँ, जैसे मुझसे अगर कोई पूछे कि ग्रेड के या टेन प्लस टू के या मास्टर्स के सिलेबस में या जर्नलिज्म की मैंने जैसे पढ़ाई की है, सिलेबस में कुछ चेंज करना चाहोगे तो मैं तो बहुत बदलना चाहूँगा, क्योंकि प्रैक्टिकलिटी में जिन चीज़ों की हमें ज़रूरत पड़ती है, जिस टेक्निकल नॉलेज की ज़रूरत पड़ती है, जिस कम्युनिकेशन स्किल की, उसका दस परसेंट ही है जो इंस्टीट्यूट में पढ़ाया जाता है। और इंस्टीट्यूट में बहुत सारी ऐसी चीज़ें पढ़ाई जाती है सिलेबस में जिनका कोई मतलब नहीं, वो सिर्फ हिस्ट्री का हिस्सा है कि साहब ऐसा हुआ करता था या ऐसा। तो until unless somebody has great interest in that particular thing तो उनको पढ़ाया जाए, पर इन जनरल उसकी ज़रूरत नहीं है। ऐसा सिलेबस रिवीजन की जिसको बात करते हैं, तो आप लोगों का कितने रेगुलरली सिलेबस अपडेट होता है और उसमें कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो सिर्फ नंबर की वजह से पढ़नी पड़ती है, अदरवाइज उनका हॉस्पिटल में इस्तेमाल नहीं है?
सर ऐसा हम नहीं करते।
फर्स्ट ईयर से अगर जब हम फर्स्ट ईयर से पढ़ना शुरू करते हैं तब तक हमें लग रहा होता है फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के इररिलेवेंट है, हम क्या पढ़ रहे हैं क्या पढ़ रहे हैं, but as soon as we reach fourth year intern में आते हैं तो हमें रियलाइज होता है कि हम जो पढ़े हुए थे फर्स्ट सेकंड ईयर में वो अब एप्लीकेबल हो रहा है।
अच्छा, वो काम का होता
हाँ, आ रहा है, तो वो सब चीज़ें काम आती है।
जैसे बेसिक कंसेप्ट जो होते हैं, जैसे बेसिक कंसेप्ट जो होते हैं हमारे, वो फर्स्ट और सेकंड ईयर में बनते हैं, क्योंकि बेस कहा जाता है उसको फर्स्ट और सेकंड ईयर का।
है। इसमें माइक में बोले। हाँ,
जितना अच्छा सेकंड ईयर उतना अच्छा फोर्थ ईयर ही कहा जाता है। तो सारे जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, जितने भी जितने भी माइक्रो है या पैथो है, वो हमको काम आती है फोर्थ ईयर में। और जैसे आपने कहा कि हर एजुकेशन सिस्टम में प्रॉब्लम है, तो हर एजुकेशन सिस्टम में बहुत सारी इरेलीवेंट चीज़ें हैं और रिलेवेंट चीज़ें भी हैं। अब कभी कभी रेयर डिसीजन, रेयर केसेस भी आ जाते हैं, तो रेयर केसेस अगर हम छोड़ देंगे तो रेयर केसेस के बारे में पता नहीं रहेगा हमें। ठीक है।
कितने रेगुलरली आप लोगों का एम बी बी एस का सिलेबस रिवाइज होता है?
सर अब तो बहुत लेट हुआ है, हमारा टू थाउजेंड नाइनटीन बैच हमारा फर्स्ट बैच है जो रिवाइज्ड करिकुलम फॉलो कर रहे हैं।
कितने साल बाद रिवाइज हुआ है? हाँ जी,
दो हज़ार उन्नीस में एन एम सी ने अभी रिसेंटली चेंज करी है,
इससे पहले कब चेंज हुआ था?
इससे पहले सर बहुत पहले का बात है।
अरे यार, एक कवि लिख गया है, हर घड़ी बदल रही है धूप जिंदगी है।
Sir sir we are particularly not talking about syllabus. हम सिलेबस रिवाइज होने की बात नहीं कर रहे हैं, हम करिकुलम रिवाइज होने की बात कर रहे हैं। जो उसने कहा हमारा करिकुलम लेट रिवाइज हुआ है अभी दो हज़ार उन्नीस में। Syllabus as in talking about fourth year subjects, जो जैसे मेडिसिन या सर्जरी जो मेजर सब्जेक्ट्स हैं, वो हम हर साल अपग्रेडेड ही पढ़ते हैं। अगर हमें अगर हम पुरानी बुक्स पढ़ेंगे तो हमारे लिए नुकसानदायक है।
अपग्रेडेड पढ़ते हैं भाई, पूछ
हमारे टीचर्स भी हमें डायरेक्ट करते हैं कि हमेशा अपग्रेडेड बुक्स ही पढ़ें। हम खुद भी जी, not particularly journals, U G level पे हम लोग जर्नल्स नहीं पढ़ते हैं, हम लोग यूजी लेवल की बुक्स ही पढ़ते हैं, लेकिन अपग्रेडेड एडिशंस पढ़ते हैं, उसमें सारे अपग्रेडेड चीज़ें ही होती हैं।
जो नए जर्नल आ रहे हैं, नई चीज़ें आ रही हैं।
तो टॉकिंग अबाउट नॉलेज, वो हम कोशिश करते हैं अपग्रेडेड ही गेन करें।
अच्छा, तो हमने डॉक्टर्स की बात कर ली कि उनको क्या दिक्कत है। एक तो जो आ रहे हैं सर, एक दिक्कत है कि ये जो झगड़ा वगड़ा करते हैं वो। दूसरा आपने कहा कि नीट की सीटें बढ़ें, नंबर ऑफ डॉक्टर्स बढ़ें, स्ट्रक्चर बढ़े और डॉक्टर्स को एडमिनिस्ट्रेटिव जॉब में ना लगना पड़े, point number two. Point number three, थोड़ा करिकुलम वगैरह की बातचीत हो गई है कि क्या क्या होना है। अब थोड़ा सा सीरियस सवाल पूछते हैं, बहुत पढ़ना पड़ता है क्या एंट्रेंस निकालने के लिए?
हैं? शास्त्रों में इसे संवेद स्वर कहा गया, सब एक स्वर में बोल रहे हैं। हाँ जी, कितना पढ़ना पड़ता है बताओ, क्या नाम है तुम्हारा?
सर निधि शर्मा।
निधि। कितने घंटे पढ़ती थी डॉक्टरी में दाखिले के लिए?
सर मैं सिक्स आवर्स तो मतलब डेली था, सिक्स टू एट आवर्स.
छः से आठ घंटा।
Yes.
ये तो ज़्यादा नहीं, थोड़ा थोड़ा आतंक वाला नंबर दो। हाँ भाई निकिता।
सर नौ से दस घंटे।
हाँ देखो बढ़ गया, इतने आज्ञाकारी शिष्य हैं। उसने कहा अच्छा छह में भोकाल थोड़ा कम हो रहा है, दस घंटे।
सर पीजी एंट्रेंस के लिए इतने ही सर, पीजी एंट्रेंस।
you जी के लिए इतना
हाँ सर, सर पीजी के लिए तो दिन रात जितना करो कम
पीजी के लिए दिन रात सर, कोई लिमिट नहीं है सर।
ऐसा इतना बहुत जिस
सर, कोई लिमिट नहीं।
यार, कैसे डॉक्टर हैं अभी का, इनके पास हम पेशेंट बन के जाएंगे।
बहुत की सेवा हो।
अच्छा काम बहुत ज़्यादा कर रहे हो, कोई फ़ायदा नहीं है, एक करोड़ का दो करोड़, दस हज़ार का बीस हज़ार कमा लोगे, नींद जरूरी है, स्ट्रेस मत लीजिए। तुम ही लोग बोलते हो, आप कह रहे हो कि दिन रात है।
सर हम लोगों ने वो बेड़ा उठाया है, आपके लिए तो कर रहे हैं।
समाज को।
अच्छा, पर उपदेश कुशल बहुतेरे।
एग्जैक्टली, यस सर। भाई
कितना पढ़ना पड़ता है गुरु पीजी के लिए बताओ जरा?
सब पढ़ना ही पड़ता है बस, खाना पीना सोना और पढ़ना, यही तीन काम है सर।
है
तीन काम है अनलिमिटेड सर, ये ना पूछे कितना
और हाँ अनलिमिटेड
क्या होगा वो कबीर सिंह वाले स्टीरियोटाइप का?
तो सर सारे जो स्ट्रेस है सबसे ज़्यादा सर डॉक्टरों को ही होता है।
सर, वो तो सर फर्जी दिखाते हैं।
Yes, that's a very important point. और मेरा अगला सवाल यही होने वाला था। मैं मेरे बहुत सारे भाई बंधु हैं जो डॉक्टर हैं, और मैंने कोविड के दौर में उनको एम्स में और तमाम मेडिकल कॉलेजेस में सर्व करते हुए देखा है। And the kind of stress उनको जो हो रहा था, मतलब डॉनिंग और डॉफिंग के बीच, मतलब ऐसा लग रहा था कि हर बार उनकी ज़िंदगी कुछ और खिसक गई, फोकल पॉइंट हिल गया है। क्या आप लोगों को इस चीज़ की पढ़ाई करवाई जाती है या करवाई जानी चाहिए कि मेंटल इक्विलिब्रियम, बहुत हाई प्रेशर जॉब है और इमरजेंसी में ड्यूटी लग गई, ट्रॉमा में ड्यूटी लग गई, तब तो भगवान ही मालिक है। क्या कुछ आप लोगों को ऐसे थोड़ा ध्यान, योग, ये सब? भाई साहब क्या नाम है
भूपेंद्र सिंह।
बताइए।
सर ऐसा तो है, स्ट्रेस तो करना पड़ता है, स्ट्रेस है, पर इसको हम अपने आप को जैसे खुश रहना सीखें, है ना, इधर इन्वायरमेंट में रहें, है ना, बुक से थोड़ा सा अपने आप को ही करना चाहिए।
यार ये निबंध वाला जवाब हो गया, खुश कैसे रहें?
सर म्यूज़िक सुनना किसी को इंटरेस्टिंग, किसी को जिम करना जिम कर, किसी को सॉन्ग सुनना सॉन्ग सुने, है ना, अपने आप।
अपने आप को डी स्ट्रेस करते रहें,
हाँ यही कर कर सकते हैं जैसे भी करके।
मेंटल हेल्थ के रिगार्डिंग और ज़्यादा अवेयरनेस होनी चाहिए। हमने कोविड में देखा है कि number of suicide cases were increase, all of us were going through depression, anxiety. तो मेंटल हेल्थ एक ऐसी हेल्थ है जो हमारी बहुत पीछे छूट गई है, वो हमारे और लोग बताते नहीं हैं क्योंकि सोसाइटी में उसका एक ऐसा टैबू है कि हम बताएंगे तो हमें लोग जज करेंगे, हमें उन नज़रों से देखेंगे कि ये तो दिमागी तौर से बीमार है, जबकि दिमागी तौर से बीमार होना कोई गलत बात नहीं है।
और लोग बताते भी नहीं उसके बारे में।
अगर आपका दिमाग ठीक है तो आपका शरीर ठीक है। ये एक मेंटल हेल्थ एक ऐसी चीज़ है जिसके बारे में हमें करिकुलम में इन्वॉल्व करना चाहिए, हमें उसके बारे में और ज़्यादा प्रोपगेशन करना चाहिए और लोगों को एजुकेट करना चाहिए कि कोई बुरी बात नहीं है अगर आप किसी टफ दौर से गुजर रहे हैं, आप डिप्रेशन में हैं, आप एंजाइटी में हैं, खुल के बाहर आइए, अपनी प्रॉब्लम्स बताइए ताकि सुसाइडल रेट कम हो।
बढ़िया।
तो कैसे डी स्ट्रेस करते हो? आगे आओ जरा, आगे आओ, आगे आओ। हाँ जी, फर्स्ट ईयर, क्या नाम है? थोड़ा उनका बैच तो दिखे।
प्राची।
प्राची, कैसे डी स्ट्रेस करते हो आप लोग?
सर हमारा तो डी स्ट्रेस होने का सबसे इजी तरीका है कि हम सीनियर्स के पास जाते हैं, मैम सर ये प्रॉब्लम हो रही है हमें, we need a solution to it. Seniors इसलिए इंपॉर्टेंट है because वो हमारी हेल्प करते
तुम बहुत तरक्की करोगी। हाँ, ये लड़की बहुत तरक्की करेगी। बहुत बढ़िया बेटा, शाबाश, तुमने एक बार में ही दस नंबर चढ़वा लिए।
हैं। और अपने आप को
अरे डी स्ट्रेस कैसे करते हो?
कर सकते हैं कि जैसे मान लो आपको कोई शौक है किसी भी चीज़ का, जैसे जैसे गरिमा।
किस चीज़ का शौक है? क्या नाम है आपका? गरिमा। हाँ,
सर जैसे आपको शौक है, ड्राइंग का शौक है आपको, तो आप ड्राइंग करो। आपको डांसिंग, हाँ सर।
आप ड्राइंग करते हो? इनके पास बहुत टाइम है,
<laughs> सर मतलब डी स्ट्रेस करने के तरीके बता रही हूँ मैं।
मजाक कर रहा हूँ। हाँ जी
आपको ड्राइंग का शौक है तो आप ड्राइंग करो, पेंटिंग करो। जैसे मेरे रूम की दीवार है, मैं उसी पर ड्राइंग कर देती हूँ जब मेरा मन करता है तो।
सर, ये दीवार खराब कर रही है कॉलेज की।
ये तरीका होता है। आपको डांसिंग का शौक है तो आप डांसिंग करो, और जो भी आपके जो पैशन है उनको फॉलो करो।
अच्छा जी,
सिर्फ पढ़ाई नहीं, और भी चीज़ें।
पर हो पाता है क्या ऐसा? जैसे मेरा पैशन है, मुझे बैडमिंटन खेलना पसंद है या बुक्स पढ़ना पसंद है, लेकिन अभी मैं जैसे काम के सिलसिले में निकला हुआ हूँ तो मैं इतने दिन में सिर्फ एक एक बार खेल पाया हूँ अभी तक। हाँ, नहीं हो पाता।
ऐसा नहीं हो पाता सर। जैसे मेरा शौक है एक्टिंग करना, मुझे बहुत पसंद है, लेकिन
Oh, I like artist. Camera focus में लाओ। हाँ जी, किसकी एक्टिंग करते हो?
सर शाहरुख खान की कर सकता हूँ मैं।
थोड़ा भैया जगह दो, जगह दे दो। अरे सुपर, थोड़ा और जगह दो, मास्क हटाएगा ना वो, थोड़ा और, छः छः फीट। हाँ,
तो मैं
वायलिन कौन बजाता है? नहीं,
जैसे मैं नाना पाटेकर की भी कर सकता हूँ, शाहरुख खान की भी कर सकता हूँ। एज अ डिमांड शाहरुख खान की आपके पहले करता हूँ। कौन कमबख्त बर्दाश्त करने के लिए पीता है, हम तो पीते हैं कि यहाँ बैठ सकें, तुम्हें देख सकें, तुम्हें बर्दाश्त कर सकें। नाना पाटेकर।
अच्छा है, बहुत अच्छा है। ये हिंदू का खून, ये मुसलमान का खून, और साला ये आ जाते हैं यहाँ पे खून मांगने के लिए। हम साले रात दिन मेहनत करते हैं मुसलमानों के लिए, हिंदुओं के लिए, और ये हमारी गर्दन काटते हैं। बताइए, हम डॉक्टर्स हैं या वॉरियर्स हैं, ये नहीं समझ में नहीं आता। लेकिन हम।
ये डॉक्टर नाना पाटेकर हो गए। बढ़िया भाई साहब, मास्क लगा लो यार, बड़ा भाई हरफन मौला लोग हैं। तो ये एक्टिंग करते हैं, आप ड्राइंग करती हैं। गाना कौन गाता है? अच्छा, हमेशा बगल वाला बताएगा। इधर ये दोनों गाना गाते हैं। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, आओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। कौन सा गाना गाओगे भाई?
साथ में कौन सा कर रहे सर? थोड़ा डिसाइड कर।
यार अब तो पर्याप्त बार गा चुके होगे, डिसाइड कर लो।
हाँ काफ़ी बार।
अच्छा, तब तक मैं गाना सुनेंगे, गाने पे बल्कि क्लोज कर लेंगे हैं, तब तक तुम लोग थोड़ा नोट्स।
हाँ हाँ हाँ।
मैम आप आगे आ सकती हैं। क्या नाम है आपका?
सर भूमिका,
सर भूमिका।
भूमिका, सिर्फ भूमिका, अभी और बोलिएगा सिर्फ भूमिका, भूमिका, डॉक्टर भूमिका सिंह।
सिर्फ भूमिका। अरे आप एकदम जोरदारी। कहाँ की रहने वाली हैं?
सर भरतपुर।
बढ़िया, भरतपुर से। यहाँ भी कोई था, कहाँ गए भाई साहब? हाँ बेटा, ये दीदी हैं। मैम, ओ सॉरी, दीदी नहीं चलता है, दीदी is very down market, medical college culture नहीं है। मैम है और तुम्हारे भरतपुर से हैं, कोई दिक्कत है?
ड्राइंग करने के काम आएगी सर।
ड्राइंग करने के काम आएगी, अब तो उससे दीवारें पुतवाई जाएंगी।
सर आप पूछ रहे थे कितने घंटे पढ़ाई करते हो, अगर आपको सीरियस आंसर चाहिए तो सर आप मेरे डार्क सर्कल देख सकते हो।
बहुत पढ़ना पड़ता है।
मतलब आप डार्क सर्कल देख लो और अंदाजा लगा लो आप।
नहीं, डार्क सर्कल तो मुझे कुछ डॉक्टर्स ने बताया कि कोई मेडिकल कंडीशन भी हो सकती है, मतलब ऐसे डर्मा वालों ने बताया, डर्मा डर्मेटोलॉजिस्ट ने बताया।
हाँ हो सकती है, पर पर मतलब पढ़ने पढ़ेंगे ज़्यादा तो हो सकता है एग्जैगरेट हो जाए।
अच्छा, वैसे डार्क सर्कल अगर हो जाए तो क्या करना चाहिए?
डर्मेटोलॉजिस्ट को दिखाना चाहिए।
तुरंत तुरंत मतलब भाई प्रोफेशन बढ़ता नहीं। और जो लोग वो खीरा वीरा रखते हैं उससे कुछ होता है क्या?
सर हो जाता होगा शायद, पता नहीं मेरे को तो। खीरा वीरा रखने से, अगर डर्मा वाले फिर क्यों बैठे हैं, खीरा रखने से ही हो जाता तो।
हाँ, फिर सब खीरा लगाएंगे और सब डर्मा वालों के भी दरवाजे पे खीरा ही बिकने लगेंगे। हैं। अच्छा, तो अब ये बताइए, अब मैं आप लोगों से पूछने वाला हूँ, एक तो ये स्ट्रेस वाली एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, तो प्लीज़ आप सब लोग फ्यूचर डॉक्टर्स हैं, take very good care of your mental health. हैं,
सर यहाँ पे कांस्टेंट स्ट्रेस है सर। सर कांस्टेंट स्ट्रेस है सर।
कांस्टेंट स्ट्रेस है, तुमको देख के लग नहीं रहा, लेकिन तुम चिलत्व को प्राप्त कर चुके हो।
सर आप ओवरकम कर रखा है। <laughs> नहीं सर, कर रखा है सर अपने आप को ओवरकम सर।
है?
कॉन्स्टेंट
तो तुमने अपने आप को चिल कैसे रखा है, फॉर्मूला बताओ।
सर जिम वगैरह करके, और सर बाकी अपने हॉस्टल लाइफ सर थोड़ा वहाँ पे फन हो जाता है आपस में।
Fun, I like fun.
<laughs>
बताओ कैसे फन करते हो?
Fun sir.
ये मास्टर साहब को दूर भेजें क्या?
<laughs> सर फन ऐसे ही साथ में बैठ जाते हैं सारे यार दोस्त, गाने वगैरह सुन लिए, थोड़ा डांस वगैरह कर लिया।
ये ये हमको हमको समझा रहे हैं। <laughs> हम भी हॉस्टल में रहे भैया।
वो फन है जो ये बता नहीं रहा है। <laughs>
हाँ,
वो सर ऑन कैमरा नहीं बता सकते ना।
अरे ऐसे फन करते हो जो ऑन कैमरा नहीं बता सकते। काफी खतरनाक, पर फन करते रहते हो आप।
सर हाँ sir, sir boys hostel sir zoo है सर। <laughs> हाँ सर।
बॉयज हॉस्टल जू है, थोड़ा विस्तार से बताइए, हमको तो जंतुओं से बहुत प्रेम है।
सर लाइट जाएगी तो आपको रात में पता चल जाएगा कैसी कैसी आवाज़ें आती हैं अंदर से, फिर सारे जानवर जग जाते हैं सर लाइट जाने के बाद सर। और सर
लाइट जाती है इन लोगों के जानवर जग जाते हैं। क्यों तुमने ये हाथ पे चिड़िया बना रखी है?
और सर
हाँ,
इनको भी ड्राइंग का शौक है, इनसे भी दीवारें पुतवाओ।
Tattoo artist, tattoo artist.
हैं, Tattoo खुद ही बनाया है कि सहेली ने बनाया?
मैंने ही बनाया था।
बढ़िया। ये कौन सी चिड़िया है?
स्पैरो।
पक्की बात?
वो अब थोड़ा मिट गया है।
ओहो, तो कौन सी क्लास इतनी बोरिंग थी जिसमें तुमने स्पैरो बनाया?
हम्म।
सही सही बोलना हमको, तुमको विद्या रानी कसम है झूठ बोली तो।
में बनाया ही है सर, ब्रेक में बनाया था।
ब्रेक में कौन स्पैरो बनाता है?
सर इतनी देर हम वहाँ पे बैठे।
आराम से बता दो कौन सी क्लास बोरिंग थी, शायद कोई टीचर चेंज हो जाए।
सर नहीं, ठीक थी सारे।
हाँ? बोलो बोलो, आने आगे आगे आने वाली पीढ़ियां तुमको दुआ देंगी। यार तुम लोगों को पता है बारह साल पहले एक मीडिया वाला आया था एक इंटरव्यू में ना, वो एक लड़की थी मेहर, उसने बता दिया कि ये वाले सर तो बड़े बोरिंग है, तो फिर वो चेंज हो गए। हो सकता है उनको एडमिनिस्ट्रेटिव जॉब दे दी जाए। बताओ बताओ।
नहीं सर, क्लास में नहीं बनाया, बीच में बनाया था, सब ठीक।
मतलब मोबाइल चेक, मोबाइल तो खैर बहुत बाद में आए थे, पेन कैरम खेलने से लेकर दुनिया जहाँ की चीज़ है।
मैं एक चीज़ पे आपका ध्यान खींचना चाहूँगा सर।
प्लीज़ सर।
जैसे आपने मेडिकल व्यवस्था से हमसे सवाल पूछे, तो सर एक चीज़ जो रिसेंटली जो चीज़ हुई है, मिक्सोपैथी नाम का एक शब्द आया है, जो आपको भी नाम का जो आपने भी सुना होगा सर, कि जो आयुर्वेद को एलोपैथी में मिक्स कर दिया जाएगा,
हम्म, मिक्सोपैथी जी
यूनानी और ये सब चीज़, और बी डी एस डॉक्टर्स को भी।
यूनानी सब मिक्स कर दिया है।
हाँ, ये जो नए वाले हैं उसमें, हाँ
Yes sir, yes sir.
हाँ सर,
तो सर मैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से बस यही सवाल पूछना चाहता हूँ कि आप चाहते तो यू एस यू के का सिस्टम है, उनके जैसी हेल्थ व्यवस्था जाते हैं कि यू के यू एस जैसा हेल्थ प्रणाली हो जाए हमारी, बट आप दो चीज़ों को मिक्स कर रहे हो, ये कैसे हो सकता है? हम ये नहीं कह रहे हैं आयुर्वेद या वो चीज़ बेकार है, वो भी बहुत अच्छी चीज़ है, हमारी संस्कृति से जुड़ी हुई चीज़ है, लेकिन उसको आप अलग से डेवलप करिए, उसका अलग से विभाग बनाइए, उसका अलग से कैडर या जो भी चीज़ें हैं वो बनाइए। आप मिक्स क्यों कर रहे हो? इससे तो वो हमारी संस्कृति ख़त्म हो जाएगी, तो वो ख़त्म हो जाएगी हमारे सामने, उसे पे गर्व है, लेकिन उस चीज़ को मिक्स नहीं करना चाहिए।
काफ़ी जेन्युइन कंसर्न है।
ये डिफरेंट
आयुर्वेद या यूनानी को एक, एक तो हमको यूनानी
एलोपैथी से मिक्स नहीं
मिक्स कर रहे हैं,
समझ में भी नहीं आती।
नहीं करना चाहिए।
तो मिक्सोपैथी नाम का एक शब्द जो अभी चल रहा है सर, आपको भी पता होगा।
चल रहा है, यस सर,
तो सर मेरा ये बस यही सवाल है, मतलब यही क्वेश्चन है कि ये बहुत ही सेंसलेस चीज़ है मेरे हिसाब से, बहुत ही सेंसलेस चीज़ है। आप दो डिफरेंट ब्रांचेस को चीज़ को एक चीज़ में कैसे कर सकते हो,
एक उसमें डाल रहे हो।
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं कर सकते।
और आप चाहते हो यू एस यू के का सिस्टम,
चाउमीन को लस्सी में नहीं मिला सकते, दोनों मज़ेदार हैं पर जमती नहीं है साथ में।
यू के यू एस का सिस्टम। तो सर ये ये चीज़ इसी की वजह से और भी हेल्थ जो हमारा सिस्टम है वो नीचे जा, जाएगा, डेफिनेटली जाएगा, इसमें कोई शक की बात नहीं है
अच्छा एक बात बताओ, ये बहुत सारे लोग बोलते हैं कि प्राइवेट प्रैक्टिस में बड़ा, प्राइवेट अस्पतालों में कई बड़ी लूटपाट होती है और कई जेन्युइन केस भी ऐसे आए हैं, कुछ की तो हमने ही इंक्वायरी करवाई और रिफंड हुआ है, ये कैसे रुकेगा?
सर। इस पे तो बस मैं यही बोलना चाहूँगा कि देखिए सर, कोई भी
जैसे आपने कहा पेशेंट डॉक्टर के साथ बदतमीजी करे तो एफ I R हो, जो डॉक्टर उल्टा सीधा बिल बनाए अपने प्राइवेट अस्पतालों में या सरकारी में भ्रष्टाचार करे, उनके साथ क्या होना चाहिए?
कोई भी सर देखिए कोई भी जो डॉक्टर होता है ना, वो अपने लेवल पे अपनी कि सर किसी इतनी डॉक्टर की क्षमता नहीं होती है कि वो सरकार से लड़ ले।
नहीं यार गुरु, अब तो ये तो
नहीं सर, अब मेरी
नहीं नहीं सर,
ये नहीं, बहुत सारे देश में केस आते हैं।
पूरी बात सुनिए, पूरी बात सुनिए सर, मेरी पूरी बात सुनिए कि सर कोई भी डॉक्टर अगर यह चीज़ करता है तो सर वो किसी की शह में करता है, शह में इन the sense उसको किसी का सपोर्ट है तभी, in sense अगर कोई चीज़
सर जो कॉर्पोरेट yes sir, sir corporate कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स जो होते हैं सर, उसमें होता है ऐसा, जो कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स होते हैं वो बिजनेसमैन बनाते हैं सर, और उधर वो बहुत सारे डॉक्टर्स को अपने अंडर ले लेते हैं।
होता है
तो सर हर डॉक्टर को एक टारगेट मिलता है कि आपको इतनी इन्वेस्टिगेशंस करानी है, आपको इतने टेस्ट लिखने हैं, उस पर आपको इंसेंटिव मिलेगा या जो भी है।
अच्छा कैसे होता है यार ये तो जरा लोकोपयोगी जानकारी जरा विस्तार से बताओ।
सर जैसे कुछ सर मेरा नाम कुशल शर्मा है।
क्या नाम है? आगे आइए। हाँ जी बताइए, कैसे लंबा बिल बनता है?
सर सर जैसे कि हम एक ब्लड टेस्ट करवाने जाते हैं, सी बी सी करवाने जाते हैं, तो सर कई बार ऐसा होता है कि सैंपल ले लिए जाते हैं, उनको उनको आधा करके और आधा दे दिया जाता है, तो उनका पैसा बच जाता है। उनको सिंक टेस्ट बोला जाता है, सिंक में उनको डिस्पोज कर दिया जाता है। तो ये सब उनकी वजह से होता है जो कॉर्पोरेट हॉस्पिटल में जो।
अरुण सत्य बोलता है, अरुण बताएगा कैसे होती है लूट ये गड़बड़ वाली।
ऐसा कुछ नहीं है। जितने आप कभी भी कोई डॉक्टर, जितने बड़े अस्पताल है कि कितने डॉक्टर्स के होंगे, कभी किसी ने ये, ये नहीं जानना कि उसके पीछे चलाने वाला कौन है।
अरे यार ऐसे नहीं यार,
आप जहाँ पर खड़े हो, जिस प्रांगण में आप खड़े हो, उसके चेयरमैन भी डॉक्टर नहीं है, ठीक है, क्योंकि वो डॉक्टर का अस्पताल नहीं है।
हाँ अच्छा, हाँ
डॉक्टर इतने कैपेबल नहीं है क्योंकि वो ज़मीन से जुड़े हुए हैं।
नहीं, मेरा सवाल ये है कि सवाल सुनिए सवाल सुनिए कि ये जो कई शिकायतें आती हैं कि प्राइवेट अस्पतालों में बहुत लंबे चौड़े बिल, कोरोना में आई शिकायतें कि साहब पेशेंट मर गया, वेंटिलेटर पे डाले हुए हैं, डेड बॉडी नहीं दे रहे हैं, ऐसे ऐसे टेस्ट लिख देते हैं एक बार में कि जिनकी ज़रूरत भी ना हो तो भी ये करवाओ वो करवाओ ऐसा वैसा।
किसानों किस जो आपने बिल्कुल जो आपने बोला कि बिल बना दिए जाते हैं, क्या जो बोल रहे हैं उन्होंने उस चीज़ की पढ़ाई करी है? क्या पता वो टेस्ट उतना ही ज़रूरी हो।
कई इस तरह की स्वतंत्र जांच में, जैसे मोहाली का एक केस मुझे इमीडिएटली ध्यान आ रहा है, क्योंकि वो मेरे ही थ्रू रूट होके गया था। एक किसी ने हमें मैसेज किया कि साहब ये ये दिक्कत है, तो हमने फिर वो बात ऊपर तक पहुंचाई, तो जांच हुई और पता चला कि जो अठारह बीस लाख का बिल बनाया तो उसकी एंट्री तक नहीं थी कहीं पे और उनको रिफंड करना पड़ा। ऐसी कई अस्पतालों पे कार्रवाई होती ना, यूपी में कई अस्पतालों में कार्रवाई हुई है, कई पे जांच चल रही है।
सर हमारे mathura के नियति अस्पताल अभी फिलहाल बंद हुआ है।
देखिए mathura का नियति आपके बगल में उदाहरण मिल गया।
जितने आपको अस्पताल मिलेंगे वो कॉरपोरेट हॉस्पिटल्स मिलेंगे। कॉरपोरेट का काम है सिर्फ बिजनेस, व्यापार कैसे बढ़ा जाए। देश में प्राइवेट कॉलेजों की बाढ़ आ रही है, प्राइवेट अस्पताल क्यों ना हम
अभी आप कह रहे हो कि अस्पताल उसकी कॉलेजेस की कमी है, सीट बढ़ाई जाए, सब सरकारी होने चाहिए,
तो प्राइवेट कॉलेज क्यों क्या, बिल्कुल हमने वोट किसको दिया? सरकार चुनने के लिए, ना कि किसी कॉरपोरेट को चुनने के लिए। तो हम चाहेंगे कि हमारा Health System जो बेसिक हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है, तो सरकार उसको डेवलप करे, सभी को पी एच सी पे काम करे।
पर कई लोग इस पी एच सी पे काम करें, ठीक बात है।
बिल्कुल, पेशेंट क्या होता है, पी एच सी पे हमारे पास डॉक्टर नहीं है, वो भागता है मेडिकल कॉलेज की तरफ, क्या पता उसका इलाज वहीं पी एच सी पे हो जाता है, एक ट्रेन डॉक्टर वहाँ पर होता।
ये भाई साहब ने बहुत अच्छी बात कही, पी एच सी में इलाज होना चाहिए, पर डॉक्टर सिफारिश लगवाते हैं, और इसका भी मैं खुद, डॉक्टर सिफारिश लगवाते हैं जो सरकारी मेडिकल कॉलेज में पढ़ते हैं, तो कंपलसरी होती है कि उनको रूरल एरिया में सर्व करना है। फिर वो सिफारिशें लगती हैं कि साहब यहाँ नहीं वहाँ लगा दो, वहाँ से वो बहुत दूर भेज दिया, यहाँ ट्रांसफ़र कर दो। पी एच सी में जाने को राज़ी नहीं है, रूरल सेक्टर में जाने को सरकारी डॉक्टर राज़ी नहीं है। क्या वजह है भाई साहब इसकी?
सर जो <clears throat> rural infrastructure है, जो कमी है सर पी एच सी पर sir sir three tier health system है भारत का सर, प्राइमरी से शुरुआत होती है सर। वहाँ पे सर हमें पढ़ाया जाता था कि वहाँ पे हर तरह की इन्वेस्टिगेशन, जैसे बेसिक इन्वेस्टिगेशन है, जैसे सर सी बी सी, ये सब ये सब वहाँ पे बेसिक्स होनी चाहिए, पर ये सब अवेलेबल नहीं है सर। डॉक्टर के पास उतने
प्राइमरी में होनी चाहिए या कम्युनिटी वाले दूसरे में होनी चाहिए?
सर मतलब बेसिक्स इन्वेस्टिगेशन जैसे सर प्रेगनेंसी टेस्ट वेस्ट है या ये सब चीज़ें सर प्री पी एच सी पे होनी चाहिए।
ये पी एच सी में होनी चाहिए।
सी एच सी पे सर जैसे आपका ब्लड बैंक होना चाहिए, एडवांस टेक होना चाहिए, पर सर इंफ्रास्ट्रक्चर की अनअवेलेबिलिटी के कारण डॉक्टर भी अपना हंड्रेड परसेंट वहाँ पे दे नहीं पाता सर। तो सर उनको हमें डेवलप करने की बहुत ही मतलब ज़रूरत है सर।
अच्छा, तो उसके बाद आप लोग पी एच सी में सर्व करने को राज़ी होंगे?
यस।
सर नहीं, एक रीज़न ये भी हो सकता है कि जब पी एच सी में कोई आ रहा है, पेशेंट आ रहा है, तो जनरली गांव के पेशेंट्स आते हैं। उन पेशेंट्स का प्रॉब्लम ये होती है कि वो ऑलरेडी किसी दूसरे जो झोला छाप डॉक्टर उनको हम कहते हैं उसके इन्फ्लुएंस में होते हैं काफ़ी सारे पेशेंट्स। तो हम जो उनको सही चीज़ भी कहेंगे मेडिकल टर्म्स में, वो उसे नहीं समझते, वो उससे ज़्यादा इन्फ्लुएंस्ड है, कहते हैं नहीं नहीं हमें उसने वो बताया था हम वही करेंगे।
तो थोड़ी ये प्रॉब्लम भी आती है पी एच सी में।
लिटरेसी का भी मसला है जी। गांव में सर्व करेंगे आप?
यस सर, अगर पूरी सुविधा हुई तो ज़रूर करूँगी।
क्या क्या सुविधा चाहिए बताओ? क्या नाम है आपका?
श्रेया।
श्रेया। क्या सुविधा चाहिए गांव में आपको? पी एच सी में अगर आपकी ड्यूटी लगती है तो क्या मिनिमम रिक्वायरमेंट होनी चाहिए वहाँ पे?
सर सारी फैसिलिटीज़ होनी चाहिए।
प्लीज़ एक्सप्लेन क्या क्या फैसिलिटीज़। इसको हो सकता है मुख्यमंत्री देखें, प्रधानमंत्री देखें, ब्यूरोक्रेट्स देखें, तो उनको पता होना चाहिए ना कि जो डॉक्टर आगे आ रहे हैं सिस्टम में वो क्या क्या एक्सपेक्ट करते हैं। मिनिमम एक पी एच सी में, प्राइमरी हेल्थ सेंटर में क्या क्या होना चाहिए। घबराओ मत, गलत बताओगी ना, हम सब गलत करके ही सही तक पहुंचते हैं, don't worry. बोलो, ऐसे बेसिक से सोचो, तुम एक पी एच सी में पहुंची से ड्राइव करके जाओगी, फर्ज करो तुम mathura में रहती हो और mathura से तीस किलोमीटर दूर एक गांव में तुम्हारी ड्यूटी लग गई, तो तुम ड्राइव करके जाओगी मेरे ख्याल से।
Yes sir.
Parking चाहिए, वॉशरूम प्रॉपर होना चाहिए, और
पार्किंग चाहिए और वॉशरूम प्रॉपर होना चाहिए, वही सब।
इंफ्रास्ट्रक्चर बेटर होना चाहिए,
I will come to you. हाँ,
इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्कुल सही होना
इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होना चाहिए,
क्या क्या इंफ्रास्ट्रक्चर में क्या क्या?
चाहिए,
एक प्रॉपर बेडेड हॉस्पिटल
घबराओ मत, अभी तुम्हें बहुत ऊटपटांग पेशेंट्स मिलेंगे, फेस it. हाँ,
बेड्स वगैरह प्रॉपर होने चाहिए ताकि
बेड,
बेड प्रॉपर होने चाहिए।
और अ,
अगर टेस्ट के लिए कोई पॉसिबल, मतलब टेस्ट सेंटर्स हैं, लैब प्रॉपर होनी चाहिए कि टेस्ट वहाँ पॉसिबल हो पाए। अगर सी बी सी भी, एक नॉर्मल सी बी सी भी वहाँ पे प्रॉपर होना चाहिए।
और क्या क्या होना चाहिए बताओ बताओ। रूरल पोस्टिंग आएगी, हो सकता है मोदी जी कोई नया नियम ले आए कि सब डॉक्टर्स के लिए मैंडेटरी हो सर्व करना।
सर मेरी मदर खुद एक डॉक्टर है और वो पहले पी एच सी पे ही पोस्टेड थी, तो अ, मेरे घर से उनकी पी एच सी लगभग फोर्टीन टू फिफ्टीन किलोमीटर्स दूर थी, तो उन्हें रोज़ अर्ली मॉर्निंग एट बजे आठ बजे अटेंडेंस लगाना होता था और वापस आना होता था। हम छोटे रहे तो हमने उनकी स्ट्रगल देख रखी थी। ना वहाँ का फ्लैट उतना अच्छा होता था कि वहाँ मम्मी रात भर रुक सके, ना कोई सिक्योरिटी पर्पज़ होती थी। आसपास के जितने भी थाने हैं वो तो या तो आठ दस किलोमीटर दूर या तो ऐसा, वहाँ पे भी कोई वुमेन्स वुमेन कांस्टेबल नहीं मिलता। अगर कोई अटेंडेंट आके रात को गायनेकोलॉजिस्ट के ऊपर कुछ कर दे तो कौन जिम्मेदार होता था। गांव का एरिया में कभी सांप आ जाए, कभी कुछ आ जाए, हाइजीन प्रॉपर नहीं होती थी, तो कौन सा डॉक्टर वहाँ रहना चाहेगा रादर देन वो अपनी प्राइवेट प्रैक्टिस कर लेगा।
Valid point. Yes Vanshika.
मेरे को लगता है कि प्रॉपर जैसे एक फ़ीमेल, अगर मैं फ़ीमेल हूँ, मेरी कहीं पोस्टिंग लगती है और मुझे रात में अकेले जाना पड़ रहा है, मैं खुद ड्राइव करके जा रही हूँ, तो एक सेफ्टी कंसर्न, प्रॉपर लाइट्स वगैरह, बेसिक प्रॉब्लम जो रूरल एरियाज़ में आती है वो यही होती है कि लाइटिंग प्रॉपर नहीं होती, रोड्स नहीं होते हैं, और ऊपर से इन कंडीशंस की वजह से जो लोग क्राइम करते हैं या जो ऐसे लोग होते हैं उनको और ज़्यादा एक बढ़ावा मिलता है कि वो उस चीज़ को और आगे इनिशिएट, उसको आगे बढ़ा पाए। और एक सेफ्टी ही एक कंसर्न होता है जिसको फीमेल स्पेशली, जो फीमेल डॉक्टर्स होती है इतनी बार रूरल एरियाज़ में इसीलिए ही नहीं जा पाती। लोग इतने इलिटरेट होते हैं, इतने अनअवेयर होते हैं कि जब हम उनको मेडिकल टर्म्स में कुछ बता रहे होते हैं तो वो उसको अलग ही अ, उस तरीके से समझ लेते हैं रादर देन जो हम उनको पोर्ट्रे करना चाहते हैं। तो एक अवेयरनेस लानी बहुत ज़रूरी है, स्पेशली नॉर्थ में, नॉर्थ इंडिया में।
श्रेया, हाँ, specially north. You want to add something?
यही है सर, एक तो सिक्योरिटी कंसर्न है, प्लस एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह वाला कंसर्न है, प्लस हाइजीन एंड सैनिटेशन का भी एक बिग थिंग है। लाइक like, अभी भी कोविड uh, क्यों फैल रहा है, स्टिल इंडिया में पॉपुलेशन ज़्यादा है, plus people are not aware कि उन्हें मास्क लगाने चाहिए, उनको सैनिटाइज़र से सैनिटाइज करना चाहिए। प्लस एक तो हमारे वॉशरूम्स की दिक्कत, people are littering outside their washroom and all that, ये चीज़ भी है। रूरल सेक्टर्स में यही एक मेन दिक्कत भी होती है, इस वजह से जो बीमारियां होती हैं वो भी इस वजह से ही फैलती हैं एंड ऑल that. तो हाइजीन भी एक मेन फैक्टर है।
अवेयरनेस बहुत ज़रूरी है सर। आज के कोविड इतना दो साल हो गए कोविड को, बट आज भी लोगों को गांव में इतना नहीं पता है कि मास्क लगाने ज़रूरी है या क्या वैक्सीन लगानी ज़रूरी है।
आप वंशिका गांव की बात कर रही हैं, यहाँ आने के पहले मैं mathura में था, है ना, घाट की तरफ जा रहा था, दो भाई साहब मिले, ठीक है। एक भाई साहब बोले एलियन और औरतों पे अत्याचार, इस वजह से कोविड आया है। नहीं नहीं, he said it with all the seriousness, कि मैं बता रहा हूँ। और दूसरा आया, बोला ये यमुना में जो प्रदूषण हो रहा है, यमुना यम यमराज की बहन और यमराज का कोप है कोविड। तो ये पूरी गंभीरता के साथ कहा गया।
लिटरेसी और अवेयरनेस एक रूट कॉज है। लिट जो आदमी पढ़ा लिखा होगा वो मतलब अपार्ट फ्रॉम स्पिरिचुअलिटी ठीक है, किसी का भगवान मतलब वो कह रहे यमराज और वो सब ठीक है, बट लिटरेसी एक बहुत रूट कॉज है।
इस चीज़ को समझेगा।
पढ़ा लिखा आदमी कभी ऐसी बात करेगा ही नहीं।
साइंटिफिक टेम्परामेंट होना चाहिए।
हाँ, साइंटिफिक टेम्परामेंट।
थोड़ा मैं इससे ना इत्तेफाकी रखता हूँ, कई बार पढ़े लिखे लोग भी बहुत खराब बातें कर देते हैं। साइंटिफिक टेम्परामेंट होना चाहिए। चाहे आप, कई लोग ऐसे होते हैं जिन्होंने एक मतलब किताब नहीं पढ़ी कोई, लेकिन उनका टेम्परामेंट साइंटिफिक होता है, वो लॉजिक खोजते हैं।
हाँ, ये सही बात है सर।
गांव में मुझे कई ऐसे लोग मिलते हैं और कई शहर के बड़े बड़े लोग मिलते हैं।
जो पढ़े लिखे होते हैं बट वो एक्ट बिल्कुल ऐसे ही करते हैं, लॉजिकल इरेशनल बातें करते हैं सारे।
जैसे फॉर एग्जाम्पल, आप सब लोग डॉक्टरी की पढ़ाई कर रहे हो, जिंदा लोगों को देखा है, यहाँ खड़े हुए हैं, जिंदा लोगों को बीमार बेबस होते हुए भी देखा है, आप ऑपरेट करते हो, और कई बार अनफॉर्चुनेटली आप बचा भी नहीं पाते हो लाख कोशिश के बावजूद, तो मरे हुए लोगों को भी देखा है, पर्सनल लाइफ में भी देखा है, और डॉक्टर थोड़ा सा ज़्यादा देखते हैं। तो जब आप किसी जिंदा व्यक्ति को, बीमार व्यक्ति को ऑपरेट करते हो, तो आप ऑपरेट करने से पहले पूछते हो कि बेटा तुम्हारी कास्ट क्या है?
No sir, never.
नहीं पूछते हो? कास्ट नहीं पूछते हो?
नहीं सर, कभी नहीं।
हैं? रिलीजन,
नहीं पूछते सर।
सर रिलीजन हम पूछते हैं हिस्ट्री टेकिंग के टाइम पे, क्योंकि कुछ ऐसा होता है कुछ, हाँ, जो पर्टिकुलर एक रिलीजन में पाए जाते हैं उस इंटेंशन से हम लोग रिलीजन पूछते हैं, ना कि उसको।
थैलसीमिया टाइप के जो केसेस हैं, रिलीजन पूछते हैं। अदरवाइज जैसे किसी के हाथ में चोट लग गई,
साइंस में ऐसा कोई बायसनेस नहीं है। मेडिकल जो दवाई एक हिंदू पे काम करेगी वही मुसलमान पे काम करती है, वही एक, क्योंकि साइंस ऐसी है, साइंस एक यूनिवर्सल चीज़ है।
मेडिकल साइंस में बायसनेस नहीं है, बहुत बढ़िया, क्योंकि साइंस ऐसी है, साइंस को कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप, साइंस को फर्क नहीं पड़ता कि आप आप जनरल हैं, ओ बी सी हैं, दलित हैं, हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, क्रिश्चियन हैं, हैं, ज्यू हैं, सब पे एक जैसी। ऐसा तो नहीं होता ना कि ये बुखार की दवाई फलाने पे ज़्यादा करेगी, ढिकाने पे कम।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है।
मेरे ख्याल से एज से थोड़ा फर्क पड़ता होगा, बच्चे को माइल्ड डोज देते होंगे उसको, तो ये साइंस की वजह से मेरे ख्याल से ऐसा होगा।
बिल्कुल बिल्कुल सर। Yes sir.
है?
Yes.
तो साइंस से एक जुड़ा टर्म है साइंटिफिक टेम्परामेंट, वो भी बड़ा जरूरी होगा, तुम लोगों से बेहतर कौन जानता होगा, है?
Yes sir.
सर साइंटिफिक से मुझे एक शब्द याद आया, मैं डॉक्टर्स को एक शब्द शब्द में डिफाइन करना चाहूँगा।
लेकिन हाँ हाँ
Doctors are the scientific yogis.
बढ़िया,
क्योंकि सर हम अपनी ज़िंदगी, अपनी पर्सनल लाइफ, अपना हर चीज़ इस समाज के लिए
पूरी मेडिसिन के लिए कुर्बान कर देते
सेक्रीफाइस सर, सेक्रीफाइस पूरी लाइफ।
कुर्बान कर देते हैं।
अपना पर्सनल टाइम कट करके पेशेंट प्रायोरिटी पे रखा जाता है।
हमारे एग्जैक्टली हमारे।
ठीक बात है। तो साइंटिफिक टेम्परामेंट आप लोगों के ऊपर होता है, अंदर होता है ना। लेकिन और ईमानदारी से बताना, देखो कैमरे पे पता नहीं बोलोगे कि नहीं, जब मैं इश्तेहार देखता हूँ क्लासीफाइड, और उसमें डॉक्टरों के भी इश्तेहार होते हैं शादी के, तो उसमें कास्ट लिखी होती है, कास्ट की प्रेफरेंस लिखी होती है, तो तुम लोगों से ज़्यादा कौन बेहतर जानता है कि ये कास्ट वास्ट का कोई फ़ायदा नहीं। मुझे एक बात बताओ, जब मैं छोटा था, मतलब कोई भी व्यक्ति, तुम्हारे साइंस में कम नंबर आए तो एक तमाचा पड़ा कि बेटा साइंस पढ़नी बहुत ज़रूरी है, साइंस पे फोकस करो, डांट पड़ी। फिर मैंने खूब साइंस पढ़ ली और मुझे समझ में आ गया कि ये धर्म जाति कोई मतलब नहीं इसका, जेंडर के नाम पे जो बहुत सारे डिफरेंसेस होते हैं किए जाते हैं भेदभाव, उनका कोई मतलब नहीं। तो यही बात है, हम तब घर वालों से कहते हैं कि पापा मुझे ये लड़का या ये लड़की पसंद है, तो पापा पूछते बेटा उसकी कास्ट क्या है, घर कैसा है, तो बोले पापा वो तो यहाँ से तीन समंदर दूर फलाने देश की रहने वाली है, दिखती ऐसी है, उसका कलर ऐसा है, ये है वो है, जो कुछ भी है। फिर पापा अपने बायस कहते हैं नहीं नहीं इससे नहीं करेंगे। तब हमारा साइंटिफिक टेम्परामेंट कहाँ धुआं हो जाता है।
जनरेशन वाइज डिफर करता है, जनरेशन वाइज डिफर करता है। जैसे आपकी जनरेशन में कुछ और था, हमारे आने वाली जनरेशन से कुछ और होगा, आने वाली जनरेशन में और कुछ होगा। जैसे हम जैसे आपकी जनरेशन में ब्लैक एंड वाइट टीवी था कभी कभी, आप उससे पहले
ओ भाई एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, ये तुमको पोटली बाबा की लग रही है क्या? है अभी थोड़ी देर में ये मत कह देना कि आपकी जनरेशन में लोग एटलस साइकिल पे बैठ के मर्फी का रेडियो सुनते हुए जाते थे।
नहीं नहीं मर्फी का रेडियो नहीं, वो तो सही है, लेकिन पहले नहीं सर, आप तो हमारी जनरेशन के हो, नहीं भाई जैसे हो, बड़े भाई हो।
क्या लग रहा है तुम्हें मेरी जनरेशन कौन सी है? नहीं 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 नहीं, पहले इस पे तय हो जाए बात।
नहीं नहीं सर,
भैया हम जिस साल पैदा हुए थे ना, तब तक कलर टीवी अपनी बरसी मना चुका था इंडिया में आने की।
अच्छा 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 अच्छा, फिर तो ठीक है सर। वही आपसे पहले जो थे उनको कलर टीवी था और आज दूसरा रंगीन टीवी है। आज पहले मोटे टीवी थे, बड़े बड़े टीवी थे, बड़े बड़े टीवी है, और आज छोटे टीवी है, पतले टीवी है।
कलर टीवी को ही रंगीन टीवी कहते हैं। हाँ आज भी तो बड़े बड़े टीवी होते हैं।
वो पहले के तो हर जमाने का हर हर जनरेशन अलग अलग है, तो हमको जनरेशन को अलग करना है, मतलब कि हर चीज़ को डिफर करे सर।
अरे भाई ये तो मुझे पता ही है, मैं ये बोल रहा हूँ कि हाँ साइंटिफिक टेम्परामेंट क्यों नहीं आ रहा, कास्ट, रिलीजन, जेंडर,
सर आपका जो क्वेश्चन था कि कास्ट, सर आ रहा है, क्यों नहीं आ रहा है? यहाँ सब बदलाव आ रहा है। पहले आपके ज़माने में सोचते थे कि कास्ट कास्ट होनी चाहिए, नहीं अब बदलाव आ गया है,
फिर मेरा जमाना मतलब मतलब कसम खा के आए घर से कि पहले इस आदमी को बुढ़ा डिक्लेयर करो।
लेकिन अब नहीं है सर। हम साथ में मेस में खाना खाते हैं, सभी सब सभी जात के लोग खाते हैं, साथ में बैठ के बैठते हैं, बातें करते हैं, क्लास जाते हैं, बैठ के शाम को बातें करते हैं।
रोटी साथ में खाते हैं, रोटी का भेद खत्म हो गया।
कोई जातिवाद का भेदभाव नहीं है आपस में बीच में।
शादी के वक्त?
अब तो बदलाव काफ़ी हो गया है सर, काफ़ी बदलाव आ गया है और आगे भी।
हाँ,
शादी के वक्त जो प्रॉब्लम आती है तो टेम्परामेंट हमारा तो है, तभी हमने डिसाइड किया कि हम अदर कास्ट के किसी बंदे से शादी करेंगे या फिर ऐसे करेंगे। वो टेम्परामेंट की बात है, हमारे पेरेंट्स में कितना टेम्परामेंट है साइंटिफिक वाला। तो अगर पेरेंट्स में टेम्परामेंट है तो वो अलाउ कर देंगे, लेकिन अगर साइंटिफिक टेम्परामेंट पेरेंट्स में इतना नहीं है
हाँ, अरे पर प्यार तो हमने किया, तय हमने किया कि हमें
तो सर,
भी बहुत सारे हैं सर, सोशल स्टिग्मास इतने सारे रिलेटेड सर, दूर एजुकेशन से,
कैसे दूर होंगे।
सर वो जनरेशन वाइज दूर होंगे,
साइंटिफिक टेम्पर सर हमारे से।
हाँ
वो जनरेशन टू जनरेशन दूर होंगे।
धीरे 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 सर, विद टाइम समय बदलाव लाएगा।
लाएगा, उम्मीद एक जिंदा शब्द है।
यस सर, उम्मीद पे तो दुनिया कायम है।
हाँ कायम है, हाँ?
सरकार नहीं खत्म होना देना चाह रही।
सरकार नहीं, देखो ये नया पॉइंट आया है, बताओ
यस सर, सरकार जातिवाद को बढ़ावा देना चाहिए। ये सरकार हो या कोई भी सरकार हो, हर सरकार जातिवाद को बढ़ावा देने की कोशिश करती है।
कैसे?
सर देखिए, आप जहाँ भी जिस भी विधानसभा क्षेत्र में जाइए, सीट उसकी जाति के अकॉर्डिंग मिलती है। उस क्षेत्र में जितने ज़्यादा लोग उस जाति के होंगे, उसी क्षेत्र में ज़्यादा सीट उसी को मिलती है।
क्योंकि लोग तो वोट भी वैसे डालते हैं। हाँ जी भाई साहब आओ, आ गया आ गया आ गया।
नहीं,
अरे मास्क मत उतारो, अरे कैसा आदमी है यार, अभी इतना ज्ञान दिया सब लोगों ने अवेयरनेस पे इधर, और मास्क उतार रहे हो।
अभी इसने क्या कहा कि जातिवाद खत, खत्म होगा लेकिन सरकार नहीं, कहना सही है। अभी एक महीने पहले सेंट्रल गवर्नमेंट ने लॉ पास किया, ओ बी सी आरक्षण के पीछे मेडिकल की सीटें जो थी वो ओ बी सी को दी गई हैं, दस परसेंट आरक्षण और बढ़ा दिया गया, तो जनरल वाले कहाँ जाएंगे?
क्या नाम है आपका?
निशांत कुमार गुप्ता।
निशांत। थोड़ा सा मैं आपकी इन्फॉर्मेशन करेक्ट कर दूं, जो आपने कहा ना दस फीसदी आरक्षण बढ़ाया गया है, दस फीसदी आरक्षण तो जो जनरल कैटेगरी के गरीब हैं उनके लिए बढ़ाया गया है।
नहीं, उसमें भी दिया गया ना आरक्षण।
मैं बता देता हूँ आपको, एक से, एक सेकंड, let me, फिर हो सकता है आपको सही पता हो।
लेकिन सर उसमें
जो मुझे जानकारी है वो ये है कि जो स्टेट में सेंट्रल का कोटा होता था, है ना, उसमें ओ बी सी रिजर्वेशन में जो सीटें लैब्स होती थी वो फिर जनरल में डाल दी जाती थी।
हाँ है,
तो ये जो नया विधान आया है कहता है कि उसको आप ओ बी सी से ही भरिए उन सीटों को जो ऑलरेडी सेंट्रल की ओ बी सी कोटा में थी, स्टेट में जो आता था पूल।
वो तो अच्छा डिसीजन है सर, वो तो एक अच्छा डिसीजन है सरकार का, लेकिन जो ten percent E W S दिया गया है जनरल वालों को, उसमें संशोधन करना चाहिए। उन्होंने जो रखा है,
क्या संशोधन करना चाहिए?
जैसे संशोधन करना चाहिए कि सिटी में अगर किसी का पास घर है ढाई सौ गज में, पाँच सौ गज में, तो उसको थोड़ा कम करना चाहिए। इसके लिए प्रोटेस्ट भी चल रहा है जयपुर में।
इसीलिए तो इकोनॉमी की, अच्छा आप कह रहे हो कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन की जो क्राइटेरिया बनाया गया वो बहुत वेल डिफाइंड नहीं है।
हाँ नहीं है, उसमें थोड़ा संशोधन करना चाहिए।
नहीं है।
इसके लिए मांग भी चल रही है राजस्थान में काफ़ी, जयपुर में प्रोटेस्ट चल रहा है इसके लिए, और सरकार से, गहलोत सरकार से काफ़ी मांग कर रहे हैं वहाँ बच्चे।
अच्छा जी, अब मेरा आखिरी सवाल है, फन कमांडो वाला सवाल। अभी तुम लोग जब कॉर्पोरेट हॉस्पिटल में जाओगे तो फ्राइडे को फन कमांडो बनाए जाओगे, है ना, शुतुरमुर्ग की तरह ऐसे तुमको कुछ कुछ फनी एक्टिविटीज करनी होगी। हाँ
सर एक क्वेश्चन और भी था जो आपने पूछा था कि इस क्षेत्र में, जैसे हम सर mathura में रह रहे हैं, तो mathura, आगरा और फिरोजाबाद, इस क्षेत्र में सर डेंगू बहुत ज़्यादा फैला हुआ है।
जी भाई, हाँ हमारी, मैंने कहा ना एक टीम कवर भी कर रही है अभी। हाँ
और सर फराह के पास एक गाँव है कोहों, इस गांव में काफ़ी बच्चे, लगभग सत्तर से अस्सी बच्चे अब तक मर चुके हैं। यहाँ पर मुख्यमंत्री जी आ चुके हैं एक बार, और उसके बावजूद भी वहाँ पर सुविधाओं की अभी भी कमी है। वहाँ अभी भी C M O, D M ये सब अभी भी नहीं जा पा रहे हैं सही से, और सुविधाएं नहीं पहुँचा पा रहे हैं। वहाँ अभी भी मच्छरों का कोई समाधान नहीं निकला पाया कि बच्चे बच्चे इतने बुखार से पीड़ित हैं, उनको रेफर किया जा रहा है, आगरा तक रेफर किया जा रहा है। यही हाल फिरोजाबाद का सर। वहाँ मेडिकल कॉलेज बन गई, सुविधा है, लेकिन अब इतनी सुविधाएं नहीं है कि वहाँ पर डेंगू से बच्चों को बचाया जा सके। वहाँ बहुत बहुत सारे बच्चे मारे जा चुके हैं अब तक।
क्या करना चाहिए?
यहाँ पर सर ऊपर से सरकार, मुख्यमंत्री काम, मुख्यमंत्री जी अपना आदेश दे रहे हैं, काम कर रहे हैं, उनका काम सही है, लेकिन नीचे के अधिकारी हैं वो काम नहीं कर पा रहे हैं सही।
सी एम ओ वगैरह,
जो भी नीचे के अधिकारी हैं, जितने भी अधिकारी हैं,
मेडिकल के अधिकारी।
हाँ जो भी अधिकारी हैं सर, चाहे मेडिकल।
That reminds me, मेरे एक क्वेश्चन स्किप भी हो रहा था। So before I come to that fun question जो मैंने आप लोगों को वीडियो शुरू होने के पहले बोला था, स्टीरियोटाइप्स अबाउट this profession, है ना, सबने अपने अपने एनेक्डोट सोच रखे हैं ना। उसके पहले चूंकि हम एक पॉलिटिकल मूड जानने के लिए भी निकले, आप में से कितने लोग यूपी के हैं? काफ़ी लोग हैं, पर ये कन्याएं सब बाहर से आई हैं पढ़ने, हैं? कहाँ से? ये भी हो गए होंगे।
सर मैं तो फरीदाबाद हरियाणा से।
हरियाणा,
दिल्ली से सर। धौलपुर।
एम पी।
मध्य प्रदेश, कहाँ से?
सर श्योपुर।
श्योपुर।
राजस्थान।
भरतपुर।
राजस्थान की काफ़ी जनता है। सोलंकी साहब?
दिल्ली।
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 दिल्ली से पास भी है वैसे भी ये दिल्ली फरीदाबाद। तो मैं आप लोगों से ये जानना चाहता हूँ कि जैसे अभी साढ़े चार साल योगी आदित्यनाथ सरकार है ना, पाँच साल कंप्लीट करेगी फेब मार्च तक, उसके पहले पाँच साल अखिलेश सरकार, उसके पहले पाँच साल मायावती की सरकार, ऐसे सरकार नहीं। आप लोग बातचीत भी करते होंगे, जो यूपी वाले हैं वो तो खुद ज़्यादा ही इंटरेस्ट भी लेते होंगे, अलग अलग इलाकों से हैं। क्या आपको लग रहा है सेंस क्या है, इश्यूज क्या हैं? जी
सर इस बारे में मैं कुछ नहीं कहना चाहूँगी।
तुमने इतनी पढ़ाई की, गड्ढे कर लिए, शिकायत कर रही थी, डार्क सर्कल देखो मेरे, थोड़ा पॉलिटिक्स पे पढ़ाई नहीं की?
सर पॉलिटिक्स की नहीं है।
वोटर आईडी कार्ड है?
नहीं है सर, नहीं है।
ये देखो यार, अभी तुम लोग इतना भाषण दे रहे थे जागरूकता पे, डॉक्टर लोग वोट नहीं डालेंगे तो ऐसी सरकार कैसी चुनेंगे जो मेडिकल स्ट्रक्चर को ठीक करे? तुम्हारा वोटर आईडी कार्ड नहीं बना है? ऐसे पिंकी प्रॉमिस करो मैं अपना वोटर आईडी कार्ड बनवाऊंगी। नाम बताओ अपना।
भूमिका। डॉक्टर भूमिका।
डॉक्टर भूमिका, कहाँ की रहने वाली हो?
सर भरतपुर।
हाँ, तो वोटर आईडी कार्ड कब बनवाओगी बताओ? सब रिकॉर्ड हो रहा है।
सर जब घर जाऊंगी तभी।
कब जाओगी घर?
सर दो महीने बाद।
दो महीने बाद। क्या मैं अंकल आंटी को बोलूँ कि प्लीज़ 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 इसका वोटर खुद से बनवा लो?
कर दूंगी आपकी तरफ से।
पक्की बात है। ये नहीं, this is serious, this is very serious. जो डॉक्टर भूमिका ने बोला है, आप पढ़े लिखे लोग हो, है ना, अगर आप लोग अपने वोट का इस्तेमाल ठीक से नहीं करोगे, अगर आप लोग अपने इर्द गिर्द की पॉलिटिक्स में दिलचस्पी नहीं लोगे, तो वो पॉलिटिक्स आप में क्यों दिलचस्पी लेगी? They won't care. हाँ हाँ जी, देश का दुर्भाग्य ये है, पढ़ा लिखा आदमी बात करता है लेकिन हाँ वो वोटर वाले उसमें नहीं रहता है। सो आप प्रॉमिस कर रही हैं मुझे, हैं? पक्का? Pinky promise? शाबाश। हाँ जी भाई साहब बताइए, क्या दिख रहा है माहौल यूपी का?
सर फिलहाल तो सर यही है, हाइजीनिक प्रॉपर नहीं है, थोड़ा गंदगी भी बहुत ज़्यादा हो रही है इधर उधर सर।
अरे यूपी का पॉलिटिकल माहौल गुरु।
सर ठीक हो ही रहा है सर, काम तो उस पर चल ही रहा है।
हाँ
किसान नौ महीने से धरने पे बैठे हैं, ये सरकार गूंगे बहरे तरह की, की तरह बैठी है।
हाँ, आप हरियाणा से हो?
हरियाणा से हैं, इसमें हम कहीं हम भारतवासी हैं ना, हरियाणा नहीं नहीं उस, उस बिल्कुल मैं हरियाणा से बिलोंग करता हूँ, बिल्कुल हाँ जी मैं हरियाणा से हूँ।
हाँ। नहीं नहीं नहीं, मैं एक सेकंड एक सेकंड, तो आप आपको बोलने का, मैं बोलने से नहीं रोक रहा हूँ, मैं तो सिर्फ एक कंफर्म कर रहा हूँ। हाँ,
ये सरकार, देश का सारा किसान जब सड़कों पे बैठा है नौ महीने से, ये सरकार अपनी सुध बुध खोए, कितने लोग उसमें शहीद हो चुके हैं उनके बारे में नहीं सुनी, तो हम इस सरकार पे कैसे भरोसा कर लें। अभी कोविड की बात आई, कोविड में सरकार फेल हो चुकी है, ऑक्सीजन से कितने लोग मरे और पार्लियामेंट में कमी से, और पार्लियामेंट में जहाँ ये शपथ खाते हैं वहाँ झूठ बोलते हैं कि हमारे देश में ऑक्सीजन की कमी से कोई नहीं मरा।
ऑक्सीजन की कमी से
क्या ये सोचने का नहीं है? देश ने अभी तक वोट दिया जात के ऊपर, हर चीज़ के ऊपर, कभी भी चिकित्सा के ऊपर वोट नहीं डाला गया। और आप भी पहली बार कवरेज कर रहे होंगे मेडिकल कॉलेज में अपने लाइफ में कि अभी कोविड के दौरान ये मुद्दा इतना उछला है कि health care system, health care system. क्या इससे पहले कभी किसी सरकार ने सोचा, रिफॉर्म करने की कोशिश करी या इंफ्रास्ट्रक्चर दिया है? तो सरकार कोई भी हो, सिर्फ उत्तर प्रदेश की नहीं बोल रहा, पूरे भारत की धाराशाही हो चुकी है, वो नहीं कर पाई और वो ये मान लीजिए कि अपने जो उन्होंने वादे किए थे वो पूरे नहीं कर।
कितने लोगों को लगता है कि वो जो किसानों का प्रोटेस्ट है वो एक बड़ा मुद्दा होने वाला है?
Yes sir, यस सर.
हाँ,
सर मैं भी किसान से किसान का बेटा हूँ, लेकिन यहाँ बहुत सारे होंगे मेरे ऐसे। और लेकिन ये मानना है मेरा कि किसान काफ़ी समय से लगभग आठ नौ महीने हो गए बैठे वहाँ पर, और दिल्ली के आप बगल में ही बैठे हैं, बीस पच्चीस किलोमीटर तीस किलोमीटर दूर होंगे मोदी जी से, लेकिन उन्होंने मोदी जी ने कभी नहीं सुना उनकी बात को। आज लगभग मतलब कुछ नहीं तो बीस से पच्चीस अब तक किसान मर चुके होंगे इस आंदोलन के दौरान। सरकार को किसानों को दर्द को समझना चाहिए, यही किसान है।
कई लोगों ने कहा कि वो तो पॉलिटिकल पार्टी से प्रेरित है, जो जेन्युइन मांगे हैं उस पर निगोशिएट नहीं कर रहे हैं, अड़े हुए हैं। कई लोगों ने ऐसा भी कहा।
सरकार को सर सर किसान सरकार को किसान आयोग गठन करना चाहिए। जब हर हर चीज़ का एक आयोग है तो किसान भी एक आयोग बनना चाहिए, होना चाहिए, जिससे हम अपनी बात रख सकें।
कृषि आयोग होना चाहिए। ठीक है, तो एक तो किसानों का मुद्दा है, और आपको क्या लगता है यूपी में क्या मुद्दा रहेगा? भाई साहब आप कहाँ से हैं बताओ साहब?
सर अलीगढ़ से। सर सर मुद्दा तो सर जो बेसिक सपो वो है, हेल्थ चाहिए सर आम आदमी को सर, हेल्थ चाहिए, सेफ्टी चाहिए सर, सेफ्टी होना चाहिए सर।
अलीगढ़ से ही आ रहे हैं अभी हम। तो हो पाया कि नहीं? ये तो मुद्दे आप रहे चाहिए, अभी है क्या?
सर नहीं हो पाया ना सर, नहीं हो पाया सर।
मैंने तीन नेताओं के नाम लिए, आपको लगता है उनमें से किसी ने ठीक काम किया?
गवर्नमेंट योगी जी ने sir compare to Akhilesh come development किया है सर, बातें ज़्यादा करी हैं। और सर अगर देखें तो सर ये मुद्दा डेवलपमेंट का मुद्दा मेन होना चाहिए सर, अगर सोसाइटी को आगे बढ़ाना है।
अच्छा जी,
कास्ट और।
वो एडवर्टीजमेंट भी कोलकाता माफिया फ्लाईओवर का डाल दिया सर। और सर बेसिकली क्या है, लोगों को ना वोटिंग का क्राइटेरिया नहीं समझ आ रहा है, तो बहुत लिटरेसी रेट जो है बहुत कम है यूपी में।
हाँ, हम्म,
तो इस चक्कर में क्या हो रहा है सर, हमें जाति को ना देख के वोट देना चाहिए जो हमारे एरिया से खड़ा है। हमें कैंडिडेट देखना चाहिए, उसकी एजुकेशन देखनी चाहिए, उसका क्रिमिनल रिकॉर्ड देखना चाहिए और उसका पास्ट में उसने कैसा काम करा, हमें वो देख के वोट देनी चाहिए।
कैंडिडेट देखना चाहिए। ठीक बात है। लड़कियां क्यों पॉलिटिक्स में कम आती हैं? आप सब लोगों ने वोटर कार्ड बनवाया है?
पक्की बात है? ऐसा तो नहीं कि वो डॉक्टर भूमिका के संकल्प को देख के तुम लोगों को लगा अरे पहले बोल दो? हाँ बताइए क्या आप लोग कैसे, how do you decide?
नो सर, बनवा रखा।
First time voter होने वाले हो विधानसभा में जब भी आपके यहाँ इलेक्शन होगा?
हाँ, फर्स्ट टाइम वोटर हूँ।
क्या क्राइटेरिया रहेगा आपका कैंडिडेट, मतलब किस बेस पे देखोगे? फैमिली किसका सपोर्ट करती है, आपने मीडिया में देख के परसेप्शन बनाया, caste, poll promises, party, C M face, P M face, क्या रहता है?
सो यही रहता है कि मतलब वोटर की एक तरह से कि कितना लिटरेट है या फिर कितना वो एलिजिबल है, जो हम खुद से।
नहीं नहीं, मैं तो आपका, हाँ क्राइटेरिया
हाँ कि मतलब कि भाई कितना लिटरेट है, उसका पीछे से किस तरह के रिकॉर्ड्स हैं, कैंडिडेट का किस तरह का रिकॉर्ड है कि भाई कितने उसने पहले कितने क्रिमिनल चार्जेस उसके ऊपर है, किस तरह के क्रिमिनल चार्जेस उसके ऊपर,
कैंडिडेट का क्लीन इमेज कितनी है। हाँ जी।
सेम सर, हम पहले रिकॉर्ड पहले चेक करेंगे कि कैसा है कैसा नहीं, कितना काम करा है, और हम सब चीज़ें देख के और उसके बाद ही कुछ सिलेक्ट करेंगे कि हमें क्या।
फैमिली का इन्फ्लुएंस भी होता है, सराउंडिंग्स का इन्फ्लुएंस होता है, because उन लोगों को हमसे ज़्यादा एक्सपीरियंस है, तो ऑब्वियसली वो हमें ज़्यादा एक्सपोजर बता पाएंगे कि कौन कैसा है। उस नॉलेज के बेसिस पे ही हम डिसाइड कर सकते हैं कुछ।
चलिए लास्ट क्वेश्चन। हाँ,
एक कंसर्न और है मेडिकल स्टूडेंट्स का, वो है वो है स्टाइपेंड।
मेडिकल स्टूडेंट का कंसर्न बताओ गुरु। अच्छा ये बताओ, जैसे बाहर यूनिवर्सिटी में छात्र नेता होते हैं, वैसे ही मेडिकल कॉलेज वगैरह में भी छात्र नेता होते होंगे, डॉक्टर नेता?
नहीं तो छात्र नहीं तो कहाँ से कोई नेता बन पाएगा?
काम से फुर्सत
होते हैं, क्लास रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, बट ऐसा कोई नेता नहीं है।
नहीं नहीं, मैंने वहाँ जूनियर रेजिडेंट्स की तो ऐसे एसोसिएशन देखी हुई, रेजिडेंट डॉक्टर की आर डी की।
वो सर जे आर.
अच्छा ये नेता हैं, अच्छा डॉक्टर अरुण नेता हैं। हाँ, इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के भी पदाधिकारी। हाँ जी भाई साहब बताइए क्या है मेडिकल स्टूडेंट्स की?
सर यही कि उनके लिए एक सुरक्षा कानून बनना चाहिए।
वो तो शुरू में ही बात आ गई, तुम लेट आए गुरु थोड़ा सा। अच्छा जी आखिरी, हाँ किसने सर बोला?
Sir doctors are always overworked and underpaid, ये बात यहाँ पे भी हमने देखी है कि हाँ
ये एम पी में भी हमारे डॉक्टर मित्रों ने जब बताया, हम लोगों ने मांग उठाई थी कि, कि स्टाइपेंड बहुत कम है।
जी सर जी, स्टाइपेंड यहाँ पे भी वही जो यूपी गवर्नमेंट ने डिसाइड कर रखा है उससे हमें कम ही मिल रहा है, एंड हमारे ड्यूटी आवर्स ऑब्वियसली लॉन्ग ही रहते हैं।
स्टाइपेंड बढ़ना चाहिए।
जी सर।
अब मेरा लास्ट सवाल है और उसके बाद डुएट होगा। कहाँ गए? अरे वो, हाँ, अरे इधर आइए भाई। अरे अरे भाई गाना है ना, गाना आखिरी में। डॉक्टरी के पेशे के बारे में आप लोगों ने जो सबसे वियर्ड बात सुनी हो, बहुत वियर्ड सा मिथ सुना हो, किसी रिश्तेदार ने कुछ पूछा हो, अरे ऐसा होता है क्या, ऐसा कुछ सुना है कुछ? हाँ हाँ जी।
फर्स्ट ईयर से पूछने लगते हैं ये बीमारी है तो क्या दवाई खाएं, हमें फर्स्ट ईयर में थोड़ी सा दवाइयों के नाम पता होते हैं।
रिलेटिव्स ऐसे ही करते हैं, उनको लगता है बच्चा कॉलेज गया तो वो डॉक्टर बन गया, डॉक्टर कह के बुलाते हैं, कुछ भी बीमारी हो कुछ भी हो तो फिर हमसे पूछते हैं कि क्या, मतलब उनको लगता है कि हम उनको बता देंगे, और अभी तो हमें छः महीने भी नहीं हुए हैं। मतलब
ये तो एक पॉइंट हो गया। हाँ
सर, एक सुपर स्पेशलिस्ट डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन को हमसे पूछते हैं कि ये इसने सही दवाई लिखी है क्या?
अच्छा जी।
सर वो हमको भेजते हैं कि देखना बेटा सही लिखा है, सही बता रहा है ना डॉक्टर, तो हम उसको काउंटर कैसे करें सर सुपर स्पेशलिस्ट डॉक्टर?
अच्छा ये डॉक्टरों की हैंडराइटिंग के बारे में बड़े मजाक उड़ते हैं। हैं?
Sir, sir, sir.
हाँ एक एक करके। हाँ
सर अभी रूल आ गया है कि कैपिटल लेटर्स में लिखेंगे डॉक्टर्स, और सर अब इतना लिखते हैं, हाँ शायद, हाँ शायद कि ट्रांसपेरेंसी रहे इसमें, लेकिन सर इतना लिखते हैं, लिखते लिखते इतना डॉक्टर इतना अभी बताया मैम ने बताया थाउजेंड पेशेंट्स हैं, अगर आप ओ पी डी में तो चलो थाउजेंड्स भी नहीं आ रहे हैं, कम से कम भी आ रहे हैं तो भी लोड बहुत है, आप कर्सिव राइटिंग नहीं लिख सकते उस टाइम पे उसमें।
इसीलिए आ गया है कि इतना खराब लिखते,
सर सरकारी मेडिकल कॉलेज में भी आप कभी दौरा लगाने जाइए, वो प्रॉपर टर्शरी केयर यूनिट जहाँ पे होती हैं वहाँ पे डॉक्टर के पीछे पेशेंट्स लाइन लगा के खड़े होते हैं। कभी कभार तो डॉक्टर्स को स्टैम्प बनवानी पड़ जाती है पर्टिकुलर इलाज की दवाइयों की, तो स्टैम्प लगा देते हैं। इतना ज़्यादा वर्कलोड है कि एक पेशेंट को अगर लिखना सुधर जाएगी, सुधर जाएगी
वर्कलोड कम होगा तो हैंडराइटिंग सुधर जाएगी,
अब तो सर कैपिटल में लिखनी पड़, अब तो कैपिटल में दवाई लिखते हैं,
जो
फिर कैपिटल में लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी,
आखिरी में आते आते सर एक ही हो जाता है।
आराम से। जहाँ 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 टाइम ज़्यादा है, प्राइवेट प्रैक्टिस कुछ लोग करते हैं वहाँ पे मोतियों से भले ही नहीं बनाते, लेकिन वहाँ पे प्रपोर्शन ज़्यादा है एज़ कम्पेयर टू सरकारी सेक्टर।
वो एकदम मोतियों से अक्षर बनाते हैं
आप अगर हैंड राइटिंग अच्छी होने का।
हैंड राइटिंग का। अच्छा जी, ये तो काफ़ी दिलचस्प दावा है। और क्या स्टीरियोटाइप सुने आप लोगों ने डॉक्टर्स के बारे में? कुछ अजीब से, हॉस्टल में ऐसा होता होगा, हॉस्पिटल में ऐसा। निकी
सो रैगिंग के लिए सुना था, बट ऐसा कुछ होता नहीं है।
क्या क्या सुना था ये बताओ।
uh,
अरे देखिए रैगिंग पे कुछ बताना जरूरी है। हाँ सुनिए, नहीं माहौल टाइट करना है।
<laughs> लेकिन हमारे सीनियर्स बहुत अच्छे हैं, उन्होंने हमारी कोई रैगिंग नहीं ली है।
हाँ, नहीं ली, लिटरली नहीं ली।
बहुत बढ़िया।
मैं लिटरली खौफ में आई थी, मतलब जैसे थोड़ा
मैं मेरा सवाल ये है श्रेया और निकिता आपसे कि आप क्या सुन के आए थे, आपने क्या सुना था, क्या होता है,
कि रात को बुला लेंगे बाहर और ऐसे कुछ कुछ सवाल पूछेंगे, नहीं तो कुछ कुछ कराएंगे, ऐसे कहीं बेसिक सवाल जैसे आपका नाम क्या है, ऐसे से मतलब अब मेरे को इतना, मेरे को खुद ऐसा यही सुन के लगता था, मैं खुद सोचती थी क्या सोचेंगे क्या नहीं।
कैसे सवाल पूछते हैं?
तो इनिशियली पहले मंथ में आई भी थी तो वेट कर रही थी कहीं होगा नहीं होगा, बट ऐसा कुछ हुआ नहीं, कुछ खा कुछ भी नहीं हुआ।
हाँ क्या सुन के आई थी, क्या होती है रैगिंग?
सर एक मॉर्चुरी का था कि डेड बॉडीज़ होती है ना, तो ऐसा सुना था कि मेडिकल कॉलेज में रात में मॉर्चुरी में भेज देते हैं, मतलब सीनियर्स हमें पता तो होता नहीं शुरू में कि कहाँ पे क्या है, तो एक बात कि मॉर्चुरी में भेज देते हैं, फिर वहाँ डेड बॉडीज़ होती है, फिर डराते हैं, बोन्स वगैरह जो होती है, जो स्केलेटल्स होते हैं उनसे डराते हैं, पर ऐसा कुछ नहीं हुआ।
मॉर्चुरी का। हाँ आएंगे आएंगे आपके पास आएंगे।
कैडेवर को देख के डर लगता है, ऐसा भी नहीं हुआ बिल्कुल।
तो मॉर्चरी और रैगिंग, हाँ क्या सुन के आई थी बताओ भाई,
यही कि कैडेवर को देखकर लोग फेंट हो जाते हैं, बीमार हो जाते हैं, ऐसा कुछ नहीं हुआ, कुछ भी नहीं। हम लोग उस माइंडसेट से आए थे कि ठीक है हमें सीखना है, हमने सीखा, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ किसी के साथ।
और क्या सुन के आई थी?
सेम सर, यही सब मिला जुला कि बहुत रैगिंग वगैरह होगी, आपसे क्वेश्चनिंग हो गया, ऐसा कुछ।
मिला
अब
और वो जो हम सुनते हैं दो चोटी और चोटी वोटी नहीं है, बस नीचे बटन पे देखते रहो, विश करते रहो,
कुछ भी नहीं हुआ सर, कुछ भी नहीं हुआ, नहीं कुछ भी नहीं हुआ बस। हाँ हाँ, वो भी इम्पोर्टेंट है थोड़ा सा,
प्रॉपर ड्रेस कोड में होना चाहिए आपको।
ड्रेस कोड है।
हाँ
ड्रेस कोड वगैरह
हेयर
वो सब
इम्पोर्टेंट है।
भी ये कि टाइड अप,
हेयर भी टाइट।
हाँ
प्रॉपरली टाइड अप हो, हेयर मैसी ना हो, because एक क्लीनलीनेस, एक हाइजीन मेंटेन रहनी चाहिए, वो चीज़ होती है ना एक।
और वो तो फिर सारे ईयर में होनी चाहिए ना हाइजीन है। हाँ जी, क्या सुन के आई थी डॉक्टरी के बारे में, क्या सबसे अजीब चीज सुनी आपने?
सर मैंने तो ये सुना था कि जब मुझे किसी ने बताया था, हालांकि मेरे फैमिली में कोई भी डॉक्टर नहीं है, लेकिन जिनको थोड़ा बहुत पता था उनने मुझे ये कहा था कि डॉक्टर जो होते हैं, जो पढ़ रहे होते हैं डॉक्टरी की पढ़ाई, उनकी जो रात है वो पाँच बजे शुरू होती है और उनकी सुबह पाँच बजे सुबह पाँच बजे उनकी रात शुरू होती है और सात बजे ख़त्म हो जाती है।
सुबह पाँच बजे।
दो घंटे सोते हैं, महामानव है, फैक्ट है।
दो घंटे सोते हैं।
हाँ?
पेपरों में तो ऐसा ही है।
पेपर साल भर नहीं पढ़ोगे तो पेपर में तो पढ़ना ही पड़ेगा ना यार, कम ऑन।
साल भर पढ़ के भी ऐसा होता है, पेपर इतने होते, बस पेपर देते रहो देते रहो। फाइनल के अलावा भी बहुत इंटरनल।
ये दुख खत्म काहे नहीं होता बे? हैं? और क्या सुन के आई थी आप डॉक्टरी पे?
सर अ, सबसे स्ट्रेंज जो हमारे घर वाले या ऐसे जज करते हुए पूछते हैं वो यही पूछते हैं, अच्छा डॉक्टरी कर रहे हो, कौन से ईयर में हो? तो हम बोल देंगे सेकेंड ईयर। अभी तुम्हारा सेकेंड ईयर ही नहीं खत्म हुआ, बैक लगी थी क्या? या तो फिर ऐसे पूछ देते हैं कबीर सिंह से इन्फ्लुएंस होके, अच्छा पीते तो हो गई, तुम्हारे सीनियर्स तो और ज़्यादा पीते होंगे। तो उस टाइम बहुत ज़्यादा इरिटेशन होती है।
पीते तो हो गई। हाँ भाई, सिंगल की डबल?
सर नहीं सर, वो वो मैं तो सिंगल हूँ सर।
मॉल्ट? नहीं नहीं, मतलब तुम्हारा स्टेटस नहीं पूछ रहा था मैं, तो मॉल्ट पूछ रहा था। भाई का दुख बाहर आ गया। मैं तो मॉल्ट पूछ रहा था पीने पे।
सर वो रियल लाइफ थी, ये रियल लाइफ है। <laughs> वो रियल लाइफ थी, ये रियल लाइफ है। तो कबीर सिंह वाला कुछ नहीं।
शराब वराब तो वैसे भी पीना बुरी बात है।
हाँ
नहीं सर, अच्छा होता है कभी कभी पिया जाए तो।
हाँ, कभी कभी पिया जाए। हाँ नहीं नहीं, मेरे को देखो सत्य बोलना चाहिए ऑन कैमरा भी है।
हाँ बेसिकली।
पापा भी lallantop देखते होंगे।
पापा भी lallantop देखते होंगे तो ये पापा के लिए बोल रही होगी, हो सकता है। हाँ
सर, जैसा हमने देखा था मूवी में कबीर सिंह में, ये सब देख के आए थे, सोचा था ये सब होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। बहुत ज़्यादा एक्सजरेट किया हुआ है, वो डीन के सामने कुछ भी जाके बोल देते हैं, हमारी हिम्मत नहीं होती बिना ड्रेस के चले जाएं।
हाँ, पर वो सर्जरी भी बहुत धांसू करता है। मतलब मैं मुझे उस फिल्म से बहुत प्रॉब्लम है, उसमें जो मिसोजिनी दिखाई गई है, है ना? है मिसोजिनी है।
है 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 अब मैं क्या ही बोलूँ, रहने दो। है है तो है,
अरे बोल तो यार, ये तो कैसा आदमी है, मैं क्या ही बोलूं, बोल के पीछे जा रहा। हाँ है तो है।
है तो है, है तो है।
अच्छा, ये पीने वीने की कुछ बात हो रही थी,
किसमें नहीं, ऐसा कुछ नहीं है कि पीने होने वाली बात होती है, जिसको पीना होता है वो पीता है अपना शाम वाम को, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है कि कोई पीता है, रिलैक्स
रिलैक्स हो जाता
उस मूवी में तो सर ज़्यादा ही एक्सेस दिखा दिया है वो तो।
होता है, ज़्यादा एक्सेस है।
वो तो एक अलग दिमागी रूप से ही वो है, हिला हुआ व्यक्ति था। तो क्या आपने डॉक्टरी के बारे में सबसे अजीब चीज सुनी है?
अब ऐसे भी
सर यही सब हमने सुना कि मतलब डॉक्टर बहुत ज़्यादा मतलब पैसे कमाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे, कि मतलब अंधाधुंध पैसा बिना मतलब के टेस्ट लिखेंगे, ये सब लिखेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं होता सर, जो ज़रूरी होता है वही लिख।
फन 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 चीज बताओ। हाँ,
नहीं, एक सीरियस सीरियस मैटर ये था कि अभी जब कोरोना के टाइम पे इतना जो डेथ हो रही थी तो जनरल पब्लिक को ऐसा लगता है कि उन, वो लोग ये ब्लेम करते थे डॉक्टर्स को और हॉस्पिटल्स को कि जब पेशेंट मर जाता है या नहीं बचता है तो उसकी किडनी काट के निकाल दे रहे हैं और दे रहे हैं किसी और को, which is not the
अरे बाप रे।
हाँ
fact. ऐसा कभी हो ही नहीं सकता कि कोई पेशेंट ऑलरेडी उसकी किडनी निकाल ली जाए। तो ये सबके लिए ऐसा नहीं हो
नहीं, किडनी के कुछ गिरोह पकड़े जाते हैं, लेकिन मैं मान के चल रहा हूँ कि ज्यादातर डॉक्टर ऐसा नहीं करते होंगे।
जो पढ़े लिखे और जो इस तरह कोई बीमार पेशेंट का ऐसा नहीं कर सकता, मतलब you have to be scientific in that case.
हाँ, kidney नहीं काटनी चाहिए।
नहीं नहीं काट
हैं?
काटते ही नहीं है,
मैं तो यही कह रहा हूँ कि नहीं काटनी चाहिए।
काटते ही नहीं है सर, ऐसा ऐसा कोई प्रैक्टिस।
काटते ही नहीं। बताइए आपने क्या फन बात सुनी है सबसे ज्यादा?
हॉस्टल में एक आत्मा है जिसके घूम, हाँ एक आत्मा गर्ल्स हॉस्टल में एक एक आत्मा है जो दिखती नहीं है पर उसके घुंघरू सुनाई देते हैं, उसकी कोई कोई आवाज कर रहा है और एक कोई आत्मा है,
है कौन से वाले में, गर्ल्स में बॉयज में? गर्ल्स हॉस्टल में आत्मा है, कैसी दिखती है? ये जलेसर से बन के तो नहीं आते, एटा के जलेसर से?
एक आत्मा है तो सब अपने गेट बंद कर रहे हैं और सबको किसी को नहीं भी सुनाई दे रहा है। तो सर आइए बारह से चार के बीच में ही हल्ला मचता है कि कोई आत्मा है,
कितने बजे आती है? नाइट शिफ्ट चल रही है, नाइट शिफ्ट चल रही है भैया। हाँ,
कि कोई आत्मा है जो घूम रही है, जिसका गेट खुला होगा उसमें घुस जाएगी।
ये कौन सी आत्मा है जो हर दूसरे मेडिकल कॉलेज में पहुंच गई है?
सब पता नहीं है, पीढ़ी दर पीढ़ी एक आत्मा है जो चल ही रही है, मतलब होती है हर हॉस्टल में।
सचमुच में तो नहीं है?
पता नहीं मुझे मुझे खुद डर लगता है।
हैं? डर लगता है? हाँ,
सर हर कॉलेज में आत्माओं की भी पीढ़ियाँ चल रही हैं, मतलब हाँ, जो यहाँ पे वो अब हम जाएंगे।
पीढ़ियां चल रही हैं। क्या सुनी तुमने आत्मा आत्मा क्या गॉसिप सुनी है?
अभी मैंने रिसेंट में सुनी थी कि बॉयज़ हॉस्टल में थी, थर्ड फ्लोर पे रात को गार्ड गया, वो भी डर गया, और जबकि फिर
यार कोई तुम्हारी आत्मा रूल मानती ही नहीं है। अभी गर्ल्स हॉस्टल में थी, अभी बॉयज हॉस्टल में चली गई।
वहाँ डरा वहाँ डरा दिया ना बच्चों को, तो अब बॉयज़ में चली गई। लड़कियाँ तो डर गई, अब सोचो लड़कों को देख लेते हैं, तो वहाँ चले गई।
हाँ, कपल थे। हाँ,
तो दोनों में है सर।
जैसे उसके सिंगल का दर्द दिख रहा है, वो भी किसी दर्द में होगी, <laughs> ढूंढ रही होगी किसी का।
तो इसीलिए वो परेशान कर रही है।
अरे आत्माओं का तो सम्मान करो कम वक्त हो। जी क्या अजीब बात सुनी है आपने डॉक्टरी की पढ़ाई या डॉक्टरी के पेशे के बारे में, the most weird fact?
Sir जो मैं जो मैं एक्सपीरियंस करता हूँ वो ये है कि लोगों ने अपनी धारणा बना रखी है डॉक्टरों के पर्सनैलिटी के प्रति कि डॉक्टर होगा तो एकदम चंपू टाइप की हेयर स्टाइल रखेगा, एकदम ऐसा रहेगा।
अरे यार इतने हैंडसम दिख रहे हो आप, बिल्कुल टिंडर पर्सनालिटी आपकी।
Swipe right.
हाँ,
तो सर मैं बता रहा हूँ ना, ऐसा होता है कि जैसे तो मैं अपने जब रिश्तेदारी में जाता हूँ सर, तो लोग कहते हैं अरे यार कैसे तूने हेयर स्टाइल बना रखी है, कैसी बियर्ड काट रखी है, तो तो
लोगों को लगता है कि डॉक्टर होगा तो चंपू होगा। लग तो नहीं रहा बेटा की पढ़ाई कर रहे हो।
हाँ तो सर ये ये तो फिर मैं उनको बोलता हूँ कि ऐसा थोड़ी ना यार, बाहर बाहर एज अ नॉर्मल पर्सन है, अस्पताल के अंदर डॉक्टर हैं, तो we can have anything sir.
हाँ, शर्मा अंकल ऐसे बोलते हैं तो लोगों को लगता है कि डॉक्टर है तो चंपू देखेगा। हाँ जी, आपने क्या सुनी अजीब बात डॉक्टरों के बारे में?
हाँ सर, मैं तो सर अभी गया था घर पे, तो बोले थे सर बाबा थोड़ा तबीयत बेकार थी उनकी, ख़राब थी, तो बोले कि आप इंजेक्शन लगा दो, तो उस टाइम सर सीखा नहीं था, तो कह रहे थे कैसे डॉक्टर अभी इंजेक्शन ही नहीं लगाना आता।
हाँ, तुम लोगों को सुई लगाना कब सिखाते हैं भाई?
इंटर्नशिप
इतना लेट,
नहीं सर,
पाँच साल बेइज्जती कराने के बाद।
पांच साल के बाद सुई लगाते हो?
सर ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, मैंने सर फाइनल ईयर से पहले ही सीख ली थी, वो कभी भी सीख सकते हो, आपके ऊपर है।
Yes sir. मतलब वो सर अपने उसके ऊपर है, हॉस्पिटल जाके आप सीख सकते
पहली क्लास होनी चाहिए सुई लगाने की। हैं हैं
बेसिकली बाकी फैमिली मेंबर्स को सेटिस्फाई करने के लिए कि हाँ हम डॉक्टर बन गए।
ताकि फैमिली वाले सेटिस्फाई हो जाए। सुई ऐसी फर्जी दो चीज ऐसी ठास दिया करो, हैं, फिर ऊपर से चाहे टिटनेस का लगवाना पड़े। तो आपने ये सीखा कि अभी सुई लगाना। हाँ जी डॉक्टर साहब आगे आइए।
क्या सबसे अजीब बात सुनी आपने डॉक्टरी के पेशे के बारे में, पढ़ाई आने से पहले या यहाँ?
सर एक्चुअली मैं डॉक्टर फैमिली से बिलोंग करता हूँ, ऐसा कुछ नहीं है, पर मेहनत करनी पड़ेगी हर फैमिली में, मतलब करनी पड़ेगी पढ़ाई में अपनी, है ना, तो ऐसा ऐसा तो कुछ नहीं है।
सेफ खेल गया भाई, है, सेफ खेल गया। हाँ भाई, क्या सुनी अजीब बात?
यही सब मिला जुला, अब आत्माएं भटकती नहीं, नहीं कुछ नहीं।
कुछ नया तो जोड़ो। हाँ,
किसी शादी फंक्शन में जाओ सबसे पहले पूछते हैं कौन सी ब्रांच से एम बी बी एस करी है,
कौन सी ब्रांच,
हाँ, कौन से ब्रांच से एम बी बी एस करी है,
कौन सी ब्रांच से, हाँ किस चीज़ के स्पेशलिस्ट बने हो, फिर समझाना पड़ता है,
सब्जेक्ट ले रहे हो? हाँ, एम बी बी एस के अंदर कौन सा स्पेशलाइजेशन,
बता दिया करो। Anthropology, sociology, political science, geography, सब बता दिया करो।
फिर सर समझाना पड़ता है पूरा कि उन्नीस सब्जेक्ट है, उसके बाद हम लोग एम बी बी एस क्लियर करते हैं, फिर स्पेशलाइज करते हैं एम डी एम एस में।
उन्हें समझाना पड़ता।
अब वो समझाना पूरा हर रिलेटिव को अलग अलग है ना।
इसी बहाने थोड़ा लिटरेसी बढ़ेगी डॉक्टरों के बारे में। क्या अजीब बात सुनी है तुम बताओ गुरु, अब ये मत कहना हम नहीं बोलेंगे,
क्या बताऊँ, सब जो उन्होंने बोला वो सब सही है।
कुछ इसमें जोड़ भी दो भैया, हम आए फ्री में इलाज कर दोगे। आओ आओ गुरु आओ। क्या नाम है तुम्हारा?
भाविन त्रिवेदी।
भाविंद। कहाँ के हो?
मैं डूंगरपुर, राजस्थान।
डूंगरपुर से। हाँ, क्या बोलते हैं लोग?
मेरे दोस्त लोग बोलते हैं और उनके पेरेंट्स वगैरह बोलते हैं फ्री में इलाज कर दोगे क्या डॉक्टर बनने के बाद?
हाँ, और फिर डॉक्टर खाना गुरुद्वारे में जाकर खाएगा? हैं?
वही ना सर, वही समझाना है।
सर रिलेटिव पड़ोसी पड़ोसी सब यही बोलते हैं फ्री में इलाज कर दो सर, बीमार होना ही क्यों है, बोलते हैं कि कर दोगे ना हमारा ये है वो है।
हाँ।
और फिर सर प्लस में उनको पता होता है, जैसे कोई भी रिलेटिव है सर, वो डॉक्टर को दिखा के ऑब्वियसली उसे पता है कि उसको क्या दिक्कत है, परेशानी है, उसी के लिए वो डॉक्टर के पास गया होगा। फिर वो हमसे पूछते हैं देखना बेटा किस चीज़ की दवाई है, हमें चेक करते हैं कि इसे कितना पता है,
ओ, जज साहब हैं,
हर रिलेटिव एक एग्जाम है, हर रिलेटिव एक एग्जाम है। आपको अग्नि परीक्षा पार करनी होगी कि मैं इस काबिल हूँ कि मैं डॉक्टर बन सकता हूँ या बन सकती हूँ।
बढ़िया है। उसके भी नंबर जुड़वाया करो सर, इस बार सात रिलेटिव ने पूछा। हाँ भाई, क्या अजीब चीज सुनी आपने, क्या नाम है?
आशुतोष त्यागी।
हाँ बताओ।
हमने सुना था कि एम बी बी एस कर लो फिर तो ऐश ही ऐश है। अब पहले दिन आए, बताया कि तुम्हें तो आजीवन पढ़ना है।
I am so sorry, मुझे भी ऐसे ही बोला था, बोले बेटा टेंथ में अच्छे ले आओ, लाइफ सेट। फिर बोले जे एन यू का एंट्रेंस निकाल लो, सेट। फिर बोले नेट क्वालिफाई कर लो, सेट।
वो सेट हुआ नहीं अभी तक।
अभी तक नहीं हुआ यार, भटक रहे हैं देखो जिला जिला।
तो अब वो ऐश ऐश कहाँ है पता नहीं, पर अब प्रण ले ले, आजीवन पढ़ना है तो पढ़ेंगे जी।
प्रण ले लिया है, कतई भारी भरकम ले लिए तुमने प्रण।
पहले दिन हमको <laughs> अब सर हमारा वाइट कोट सेरेमनी होती है तो हिपोक्रेटिक ओथ होती है।
पहले दिन क्या किया? ये क्या होती है हमको बताओ भैया।
सर जब हमारे ओरिएंटेशन प्रोग्राम होता है तो पहले दिन हमसे शपथ ले, जो हिपोक्रेटिक ओथ बहुत फेमस है वो, हाँ, सफ़ेद कोट पहनने से पहले।
ये सफेद कोट पहनने से पहले क्या शपथ लेते हो बताओ जरा सब लोगों को।
सर शपथ तो बहुत बड़ी है, पर बेसिक यही है कि कभी हम किसी पीड़ित को, कभी किसी पेशेंट को मना नहीं करेंगे किसी जाति के भेद पे या फिर किसी धर्म के बेसिस पे, और अपनी पूरा कर्तव्य ईमानदारी से निभाएंगे।
शाबाश।
और अब जो एन एम सी ने नया,
तो उसमें ये कहाँ है कि जीवन भर पढ़ेंगे?
सर वो एन एम सी का नया आया ना हमारा, कि जो अब एक Indian medical Indian medical graduate कहते हैं आप, एक जो दो हज़ार उन्नीस से नया कॉम्पिटेंसी बेस्ड मेडिकल एजुकेशन आया है, तो उसके अनुसार आपको आजीवन पढ़ना है, आप में कम्युनिकेशन होना चाहिए, एथिक्स होनी चाहिए, आपको कुछ ना कुछ चीज़ें हैं जैसे हाँ, जो अपडेट्स आए हैं हमारे ना, नया करिकुलम बना है, काफ़ी सालों बाद चेंज हुआ है, तो उस नए में यही आया सब।
तो अब तुम्हें त्यागी जी साल भर जीवन भर पढ़ना पड़ेगा।
जी, वो तो पढ़ना ही पड़ता है, हर डॉक्टर को पढ़ना पड़ता है, कुछ ना कुछ नया आता है।
नहीं नहीं, सब नहीं पढ़ते हैं। इनको देख के लग रहा है ये ज्यादा लोड नहीं लेंगे, सीखेंगे, पर वो किताब के तरह आपको देख के लग रहा है आपका जीवन ही एक अपने आप में किताब है।
सीखना तो पड़ता ही है ना।
सर पॉलिटिकल आदमी है।
पॉलिटिकल आदमी है, अच्छी बात है, तो बहुत पढ़ना पड़ेगा। हाँ जी भाई साहब, क्या मिथ सुना है आपने?
यही सब कि ऐसे ऐसे मजे करने पढ़ लोगे तो।
ऐसी ऐसे हाँ,
सर सारे तो बोल दिए।
अरे बोल दी मेरे लिए कोई नहीं छोड़ा, चीटिंग हो गई है तो।
और और वैसे ही बोलते हैं कि डॉक्टर को डॉक्टर ही मिल जाता है पढ़ाई करते करते।
अच्छा हाँ, ये तो बड़ा एक जरूरी वो है कि साहब डॉक्टर है तो डॉक्टर है,
हाँ, पर ज़रूरी थोड़ी है, कोई और भी मिल सकता है।
कोई और भी मिल सकता है,
हाँ बस। और हाँ बस
ये तो आपके ऊपर डिपेंड करता है। पैरो गर्ल। हाँ,
बस और तो कुछ ऐसा नहीं सुना।
तो आपको क्या लगता है डॉक्टर डॉक्टर से ही शादी करनी चाहिए या किसी और से भी?
वो तो इंडिविजुअल पे डिपेंड करता है ना।
इसीलिए तो इंडिविजुअल से पूछ रहा हूँ,
नहीं नहीं, बस सामने वाला अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए जो आपके टाइम स्केड्यूल को समझ ले और आपके प्रोफेशन को समझे, बस।
वो किसी भी प्रोफेशन का हो सकता है।
हम्म।
बढ़िया। हाँ जी,
एक बार आप मतलब मेडिकल फील्ड में घुस जाओ तो रिलेटिव्स वगैरह सारे ऐसे ही, अब तो तू डॉक्टर बन जाएगा, अब तो हमारा फ्री में इलाज कर दियो, देख तू अब पैसे मत लियो हमसे।
हाँ ये तो उन्होंने कहा। और इसमें क्या जोड़ना चाहेंगे?
हाँ सर बिल्कुल, बस।
कभी भी कहीं भी जाते हैं, हम फंक्शन में जाएँ या वैसे भी फैमिली में जाते हैं, तो नॉर्मल सब बैठे होते हैं, लेकिन अगर उन्हें पता है कि चलो ये डॉक्टरी कर रही है, तो सबसे बेटा मुझे कमज़ोरी बहुत रहती है, अब मैं इसके लिए क्या करूँ, मुझे ऐसा ये दिक्कत बहुत होती है, मैं क्या करूँ। तो हम लोग बिल्कुल ब्लैंक हो जाते हैं कि ऐसे सडनली थोड़ी ना कोई भी आता है, कमज़ोरी क्या क्या दें।
मैं ये झेलता हूँ, जैसे ही किसी की वजह से मीडिया, अरे आजकल तो तुम्हारे फलाने चैनल में वो दिखाते, अरे मैं सब चैनल नहीं चलाता हूँ, सिर्फ लल्लन टॉप चलाता हूँ। तो ये तो बड़ी जेन्युइन समस्या है।
डॉक्टर में और डाइटिशियन में सर बहुत डिफरेंस है।
डॉक्टर और
डाइटिशियन में सर वो हमसे पूछते हैं मैं ये खा सकता हूँ, मैं ये ले सकता हूँ, थोड़ा बहुत बेसिक नॉलेज हम लोगों को होती है, लेकिन वो बहुत वियर्ड वियर्ड चीज़ें पूछते हैं, अच्छा इसको खाने से क्या हो जाएगा, ये मैंने वो खाया था, ये सब चीज़ें नहीं सर।
अच्छा जी, नहीं पूछना चाहिए। तो मैं इतना ट्रैवल करता हूँ, मैं घी खा सकता हूँ? <laughs> चलिए अब आखिरी में, अरे अब भाई गीत गाता चल। हाँ भाई,
क्वेश्चन था कोविड क्राइसिस पे, उसका आंसर देना चाहता हूँ मैं। मेरा मानना है कि हर व्यक्ति का एक पॉइंट ऑफ व्यू होता है।
भाई साहब इसको तो एक तो पहले आप प्रवक्ता बनाओ इसके बैच का, आ गया हूँ, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। क्या हाँ बोलो,
आ, सर हर व्यक्ति का एक पॉइंट ऑफ व्यू होता है सरकार को देखने का। कोई भी सरकार हंड्रेड परसेंट सही और गलत नहीं हो सकती। और रही कोविड की बात, तो एक कोविड एक बहुत बड़ी महाबीमारी थी। ऐसा नहीं कि इंडिया में थी, बाहर की बहुत सारी कंट्रीज जिसमें कि अमेरिका भी शामिल है, सबसे ज़्यादा अमेरिका में डेथ हुई उस समय। और अमेरिका की जितनी अच्छी फैसिलिटी, हेल्थ फैसिलिटी मानी जाती है, वो भी इस क्राइसिस में ख़राब हो गई, वो भी दब गया। लेकिन इंडिया की बात करें तो इंडिया में पॉपुलेशन बहुत है सर, और यहाँ पर जितने कम समय के अंदर
पॉपुलेशन कंट्रोल कैसे करना चाहिए ये एक और बता दो। हाँ भाई बताइए डॉक्टर साहब, पॉपुलेशन कंट्रोल के लिए क्या करना चाहिए आप लोगों के हिसाब से?
जनसंख्या
दोनों ही दोनों ही चीजें होंगी ना, मेडिकली और पॉलिटिकली दोनों ही। बढ़िया, आपने अच्छा जोड़ा।
अच्छा क्वेश्चन पूछा
सर। मेडिकल की तो काफी तरीके हैं।
हाँ, और उसको सोसाइटी, हाँ, स्टरलाइजेशन
पॉलिटिकली
कैसे करना चाहिए?
पॉलिटिकल
हाँ?
हम दो हमारे दो चलता आ रहा है।
तो सुनने में आ रहा है नया बिल आ, आ, पे, पे, जनसंख्या नियंत्रण बिल पेश होने जा रहा है, उसकी अगर
ऐसा सुना है आपने? कहाँ पेश होने जा रहा है?
सर सुनने में ऐसा आया है कि हो सकता है।
हाँ। तो होना चाहिए आपके हिसाब से?
बिल्कुल होना चाहिए, डेफिनेटली।
हाँ, आप क्या कह रही थी?
सर लिटरेसी रेट अगर बढ़ा दे तो बहुत हद तक, मतलब
लिटरेसी रेट, हाँ, लेकिन उसमें एक दिक्कत है। एक तो लिटरेसी रेट बढ़ाने में भी बहुत समय है, और मैंने बहुत पढ़े लिखे लोगों को भी देखा है कि साहब नहीं नहीं, दूसरी चीज़ मैंने ये भी देखा है कि वो पढ़े लिखे लोग भी यहाँ लड़का नहीं हुआ, लड़का नहीं हुआ तो लड़की, मतलब ये सब भी बायसनेस है ना।
सर वो तो है, लेकिन फिर एक माइंडसेट चेंज कराने वाली चीज़ आती है, मतलब लोगों को इसी इसी वे में लिटरेट किया जाए कि भले लड़की हो भले लड़का हो।
हाँ, अलग आप हो गए, एक सेक्स रेशियो की बात आ गई या
वो बहुत बहुत जरूरी है।
पॉपुलेशन की बात।
डॉक्टर साहब दोनों जुड़े हुए हैं आपस में। बहुत सारे हमें ऐसे केसेस मिलते हैं जिसमें लड़के की चाह में बच्चे पैदा करते जाते हैं, ऐसे भी मिलते हैं। मैं ये नहीं करूँ कि सिर्फ वही लोग हैं जो बच्चे ज़्यादा पैदा कर रहे हैं।
तो सर इसीलिए जैसे एक एंटीग्रेड अप्रोच हो गई कि हम लिटरेसी बढ़ाएं, लोगों को सेंसिबल बनाएं, वो कम, एक रेट्रोग्रेड अप्रोच हो गई कि उनके ऊपर कुछ नियम कानून इस तरीके के लगाए जाएँ कि वो चाह कर भी फिर अपनी समझदारी को वो प्रयोग करें खुद से।
ओलंपिक्स देख लीजिए, सारी जो मेडल्स हैं ज़्यादातर लेडीज़ के पास हैं, लड़कियां लाई हैं हमारे देश के लिए। और ऊपर से जैसे हमने देखा है कि अभी हाल ही में एक केस है, हाल ही में एक सुनने में आया न्यूज़ कि मध्य प्रदेश में किसी लड़की पैदा हुई है तो उसने पचास हज़ार पानी पूरियाँ खिलाई हैं सबको फ्री फ्री में।
पचास हज़ार
पचास हज़ार गोलगप्पे फ्री में कराए।
यार गोलगप्पे तो बहुत सही, ये काम अच्छा किया। हाँ, गोलगप्पे पसंद है कि नहीं? गुड।
सर आपने एक पॉलिटिकल पार्टी की बात की थी, आपने तीन नेताओं का नाम लिया था और आपने पूछा था कि सबसे अच्छा काम किसने किया और ये सब, तो इस चीज़ पे मैं अपनी नॉलेज के हिसाब से जितनी मुझे समझ है ये पॉइंट रखना चाहूँगी कि जब से बीजेपी आई है, जब से बीजेपी पावर में आई है, प्रशासन काफ़ी चुस्त हुआ है।
किस किस तरह से?
आ, जो बेसिक लेवल है, ग्रास रूट लेवल पे अब अपॉइंटमेंट लोगों का ज़्यादा होने लगा है। एक जो एक लैक करती थी, एक चेन जो थी जिसमें इंफॉर्मेशन लैक करती थी या आ, काम पूरा नहीं हो पाता था, चीज़ें क्लियर नहीं थी, अब वो काफ़ी ज़्यादा बेटर हुआ है। लोग और ज़्यादा अपॉइंट किए गए हैं, वो और ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड हैं। तो जब हम नीचे अपना जड़ अपनी मजबूत कर लेते हैं तो ऊपर तक सब मजबूत हो जाता है। तो ये बीजेपी से काफ़ी इम्प्रूव हुआ है।
सर जैसा आ, इन्होंने बोला, मैम ने बोला कि मजबूत तो हुआ है, तो मानता हूँ कि चीज़ें मजबूत उन्होंने करने की कोशिश की है।
ये भाई साहब किसी दूसरे कॉलेज के हैं क्या?
नहीं, सभी यहीं के।
तो वहाँ क्यों खड़े हो?
अरे आ जाओ आ जाओ, कोई बात नहीं, हम भी अपने हॉस्टल में कच्छे पहन के ही घूमते हैं। आ जाओ आ जाओ आ जाओ।
तो सर चीज़ें उन्होंने करी, मतलब इनिशिएटिव लिया है, लेकिन सर एक कागजी कार्रवाई एक ग्राउंड लेवल पे करने में अंतर होता है। जो चीज़
आप कह रहे हैं ऐलान ज़्यादा है, ज़मीन पे कम है।
बिल्कुल सर, अगर ज़मीनी हकीकत पे वो चीज़ नहीं उतर पा रही है तो उस चीज़ का फ़ायदा क्या?
अच्छा जी, चलिए आखिरी में डॉक्टर साहब। हाँ भैया, तुम्हारे सब हो गए बयान?
नहीं सर, एक, एक, एक
अभी भी बचा है? अरे मैं मजाक में पूछ रहा था यार,
I M S रह गया, इंडियन मेडिकल सर्विसेज, जो उसमें
वो तो मैंने बोला था ना कि इंडियन मेडिकल सर्विस होनी चाहिए।
क्यों होनी चाहिए आप ये नहीं बता पाए, बहुत सारी चीज़ें बिल्कुल।
बता दीजिए।
हमारी हेल्थ पॉलिसी एक नॉन मेडिको जब बनाता है, ठीक है, उसको ये नहीं पता होता कि हेल्थ केयर कैसे चलाना है, क्योंकि वो इस फील्ड से नहीं गुजरा है। तो मैं यही कहना चाहूँगा इन शॉर्ट एंड क्रिस्प कि एक हेल्थ पॉलिसी अगर एक डॉक्टर बनाए, उसको एक आई ए एस बनाया जाए ताकि वो देश के लिए हेल्थ।
नहीं नहीं, आई ए एस नहीं बनाए, फिर गड़बड़ कर रहे हो तुम। आई ए एस को अलग रखिए, एक मेडिकल प्रोफेशनल हो जिनका काम हो कि हॉस्पिटल एफिशिएंट ढंग से, और वो डॉक्टर ना भी हो तो भी चलेगा। मैं इसमें आपसे डिसएग्री कर रहा हूँ। एक एडमिनिस्ट्रेटिव जॉब की ये आपका फ़र्ज़ करिए हॉस्पिटल है, इसकी पावर सप्लाई कैसी हो, इसमें रेन वाटर हार्वेस्टिंग है कि नहीं, ग्रीनरी है कि नहीं, आपकी जो आप समझिए कि जो ज़िले का सबसे काबिल सर्जन होता है, सिविल सर्जन होता है या सी एम ओ होता है, सबसे सीनियर डॉक्टर, वो दिन भर बैठा फाइलों पे दस्तखत करता है, उसका काम पेशेंट देखना है। तो एडमिनिस्ट्रेटिव को डॉक्टर से अलग रखिए, जो एडमिनिस्ट्रेटिव हो वो डॉक्टर के साथ परामर्श में करें काम।
हेल्थ पॉलिसी बट एक डॉक्टर जब बनाएगा उसको पता है।
हेल्थ पॉलिसी और एडमिनिस्ट्रेटिव मेडिकल एडमिनिस्ट्रेशन दो अलग चीज़ें हैं,
दोनों अलग है। बट उसमें एडमिनिस्ट्रेटर जब हेल्थ पॉलिसी आती है, सरकार लेके आती है, उसमें डॉक्टरों का रोल बढ़ाया जाए सरकार।
बिल्कुल, डॉक्टरों का रोल नहीं, डॉक्टरों का ही मतलब डॉक्टर और पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट जो हैं उनको साथ बिठा के ये करना चाहिए। गायन का समय आ चुका है देवियों और सज्जनों, क्या आप लोग तैयार हैं? ना मरा हुआ रिस्पॉन्स मिल रहा है। बढ़िया,
चलो
चलो स्टार्ट करें।
ये मोह मोह के धागे तेरी उंगलियों से जा उलझे, कोई टोह टोह ना लागे, किस तरह गिरहा ये सुलझे। है रोम रोम एक तारा, है रोम रोम एक तारा, जो बादलों में से गुजरे। ये मोह मोह के धागे तेरी उंगलियों से जा उलझे, कोई टोह टोह ना
लागे किस तरह गिरहा ये सुलझे।
किस तरह गिरहा ये सुलझे।
क्या बात है। हमारे दोस्त वरुण ग्रोवर का लिखा गाना देखिए कहाँ कहाँ तक पहुँच गया है। I am very happy. इसीलिए कवि को सृष्टा कहा गया है और कहा गया है कि उसका लिखा ब्रह्म है। अक्षर शब्द इस्तेमाल किया गया है जिसका कभी शरण ना हो। आप सब लोगों से बात करके मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला, जैसे ये कि आत्मा गर्ल्स हॉस्टल से बॉयज़ हॉस्टल भी जा सकती है, जैसे ये कि डॉक्टर को डॉक्टर से ही शादी करनी चाहिए, या रिश्तेदारों को देखते ही बता देना चाहिए कि ठहरो मैं बताता हूँ तुम्हें क्या बीमारी है। डाइट चार्ट भी बनाना चाहिए सब रिश्तेदारों का। फर्स्ट ईयर की पहली क्लास में ही सुई लगाना सीखना चाहिए है। और डॉक्टरों के लिए ऐसे अस्त्र शस्त्र बनाने चाहिए कवच कुंडल समेत, जिससे कोई तीमारदार उन पे हमला ना कर पाए। और डार्क सर्कल्स के भी चिंता करनी चाहिए। इस तरह के बहुत सारे पॉलिटिक्स, सिलेबस कम करवाइए, सिलेबस कम करवाना चाहिए। एकदम आराम आराम से दस एक साल में डॉक्टर बना सकते हो आप। मतलब जल्दी करके क्या ही कर लिया है दुनिया ने, हैं? आराम से दस वर्षीय योजना, हौले हौले, हैं, हौले हौले। नहीं नहीं, सिलेबस सिलेबस मैं ये नहीं कहूँगा कम होना चाहिए, सिलेबस रैशनलाइज होना चाहिए। और ये सिर्फ डॉक्टरी की पढ़ाई की बात नहीं है, डॉक्टरी की पढ़ाई हो, इंजीनियरिंग की पढ़ाई हो, ह्यूमैनिटीज़ की पढ़ाई हो, आर्ट्स की पढ़ाई हो, हमें पढ़ाई को मज़ेदार बनाना होगा। अगर मैं आपको इंगेज नहीं कर सकता, एंटरटेन नहीं कर सकता, तो एजुकेट नहीं कर सकता। It's as simple as that. मज़ा आना चाहिए प्रोसेस में। महान कवि कह गए हैं कि कर्मण्येवाधिकारस्ते हैं। अगर कर्म करने में मज़ा नहीं आ रहा है तो फिर फल तो। इसीलिए हम लोग भी lallantop में ऐसी पत्रकारिता करने की कोशिश करते हैं। अभी यहाँ पे थोड़ा सा सेल्फ प्रमोशन ज़रूरी है ना, है है ज़रूरी है, ज़रूरी है, हाँ, लाइक शेयर सब्सक्राइब। नहीं नहीं, lallantop में हम ऐसी चले। कई लोग पूछते हैं यार गए तो हो पॉलिटिकल, अब गाना सुन रहे हो, भूत की बात कर रहे हो। अगर आपकी इस पूरी बातचीत में दिलचस्पी नहीं होगी, अगर आप इन भविष्य के डॉक्टर्स की ज़िंदगी में हौले से दाखिल नहीं होंगे, तो आपको इनके हिस्से की दुश्वारियों का पता नहीं चलेगा। अगर मुझे सिर्फ भाषण देना होता तो मैं आके, हाँ भाई क्या क्या दिक्कत है, ये दिक्कत है, वो दिक्कत है, पर जीवन सिर्फ दुख नहीं है, हैं? दुखम सुखम सबका संयोग चलता रहता है, चलती रहेगी ये यूपी का हालचाल लेने की यात्रा। kd medical college में आके हमको बहुत अच्छा लगा। काफ़ी होनहार हो आप लोग, हैं? और चूंकि एटिकेट्स भी आ जाते हैं फोर्थ फिफ्थ ईयर तक, तो बाल भी लंबे कर सकते हैं। तो इस तरीके के तमाम ज़रूरी सबकों के साथ हमारी यात्रा आगे बढ़ रही है। ये पूरी बातचीत आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और क्या बोल रहे थे भाई साहब, क्या करना है आखिरी में?
क्या बात है, हैं? ऐप भी डाउनलोड करें। अच्छा जी, एक बार एक साथ बोलो तो थोड़ा मजा आएगा। क्या क्या करना है?
Like, share, subscribe, app भी डाउनलोड करें।
लाइक शेयर सब्सक्राइब और Lallantop ऐप को भी डाउनलोड करें। और जैसा कि होता है आखिरी में जब पूरी सभा बीत जाती है तो एक जो सबसे बुजुर्ग होते हैं उनका एक अध्यक्षीय भाषण होता है, तो डॉक्टर अरुण कुछ कहना चाहते हैं। <laughs> आप आप इशारा कर रहे थे ना? नहीं, हो गया हो गया हो गया हो गया हो गया, जोक में निकल गई बात। चलिए, thank you so much, take very good care of yourself, bye bye.